तो नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका सनातनी लेजेंड यूट्यूब चैनल में। आप सभी ने थंबनेल देख ही लिया होगा। आज का विषय यही है, जानिए वेदों को और जानिए सनातन धर्म को। जितने भी व्यूअर्स हैं उन सभी को ये बात अच्छी तरह से पता होगी कि मैं ये बात बहुत बार बता चुका हूं कि वेदो अखिलो धर्म मूलम, मनुस्मृति ये बात कहती है। वेद जो हैं वो धर्म के मूल हैं। धर्म को अगर समझना है तो हमें वेदों को समझना होगा कि वेद क्या कहते हैं, तभी हम जान सकते हैं कि हमारा सनातन धर्म असल में कहता क्या है। उसी से सब कुछ डिसाइड होता है। तो क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। हमारे श्री राम, श्री कृष्ण, भगवान शिव, हनुमान जी जितने भी हुए वो सब वेद पाठी ही हुए, वेदों को पढ़ने वाले, वेदों के सही अर्थ को समझने वाले हुए। तो उसकी वजह से उन्होंने अपने सामर्थ्य को ऐसे जीवन उन्होंने जिया जो कि हमारे लिए बहुत ज्यादा दुर्लभ है। कुछ लोग उनको भगवान मानते हैं, कुछ लोग उनको ईश्वर का अवतार मानते हैं, वो एक अलग विषय है, ठीक है। कोई मानता है नहीं मानता है उससे कुछ आ, ये नहीं है, वो तो एक अलग विषय है, वो सब अपनी अपनी मान्यताएं हैं, आ, क्या है क्या नहीं है वो तो एक दूसरी चीज है। लेकिन अभी हमारा विषय ये है कि हमारे जो वेद हैं वो असल में क्या कहते हैं। तो बहुत सारे एलिगेशन जो हैं वो सनातन धर्म के ऊपर आते हैं कि एक तरफ हम एनिमल की ओर प्रेम दिखाते हैं, जैसे महादेव का वाहन कौन है, वृषभ है, और भगवान श्री विष्णु उनका वाहन कौन है, गरुड़ है। तो ऐसे माता लक्ष्मी का वाहन कौन है, व्हाइट कलर का उल्लू है। ऐसे करके अलग अलग पशुओं के वाहन जो है हमारे देवी देवता धारण करते हैं। एक तरफ हम पशुओं से प्रेम करने की बात कहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ बलि प्रथा का समर्थन भी कर रहे हैं। गाय की बलि तो नहीं दी जाती जनरली, लेकिन कुछ कुछ जगह पर दी भी जा रही है। भैंस की बलि या फिर बकरे की बलि, हम बकरे की बलि देते हैं, मतलब सर काट देते हैं, जान से मार देते हैं और देवता को अर्पण करते हैं। कोई भी पर्टिकुलर डेटी को हम अर्पण करते हैं। तो इस प्रकार की बलि प्रथा जो है वो चलती आ रही है। जातिवाद है, तो इस तरह से अलग अलग प्रथाएं और परंपराएं चलती आ रही है। उन परंपराओं के बीच में सत्यता क्या है, क्या सच है क्या झूठ है, ये तो हमें जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए आज के विषय में हम इन सब चीजों के ऊपर डिस्कशंस करेंगे और अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। इसका सेकंड पार्ट भी आ सकता है, अगर मुझे टाइम मिलता है तो ऑब्वियसली इसका सेकंड पार्ट भी आ जाएगा, लेकिन कोशिश करूंगा मैं फर्स्ट पार्ट में ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर कर सकूं। तो चलिए बिना किसी देर के इस प्रस्तुति को शुरू करते हैं। तो वेदों के विषय में सबसे अधिक प्रचलित भ्रम यह है कि वेदों में पशु बलि, मांसाहार आदि का विधान है। इस भ्रांति के मुख्य कारण है पाश्चात्य विद्वानों जैसे मैक्स मूलर, ग्रिफिथ आदि, मध्यकाल के आचार्यों जैसे सायण, महीधर आदि के द्वारा वेदों के गलत अर्थ करना, ईसाइयों, मुसलमानों आदि द्वारा तथा साम्यवादी अथवा नास्तिक विचारधारा के समर्थकों द्वारा सुनी सुनाई बातों पर विश्वास कर लेना, नास्तिक विचारधारा के समर्थकों द्वारा सुनी सुनाई बातों को बिना जांचे बार बार रट लेना, किसी भी सिद्धांत अथवा किसी भी तथ्य को आंख बंद कर मान लेना बुद्धिमान लोगों का लक्षण नहीं है। हम वेदों के सिद्धांत की परीक्षा वेदों की साक्षी के द्वारा करेंगे। जो भी वेदों में है तो आ, कोई कुछ बोल देता है उससे कुछ नहीं होता। असल में वेदों में है क्या वो तो वेद को देखने के बाद ही पता चलेगा, है ना। तो तब हम समझेंगे कि वो जो एलिगेशन, अगर कोई विरोधी पक्ष जो है, कोई ऑपोजिशन अगर जो है वो सनातन धर्म के ऊपर एलिगेशन लगाता है, वो कितना सच है वो तो पढ़ने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन मैक्सिमम सनातन धर्म के पालन करने वाले जो लोग खुद को सो कॉल्ड बोलते हैं वो ग्रंथों के नाम तक नहीं जानते, ठीक है। आ, मैंने एक वीडियो भी देखा था, तो आ, जो कल्कि मूवी की आ, आई थी, एक रिव्यू थी, जहां पर एक लड़की जो है अश्वत्थामा जी को अश्वगंधा बोल रही है। तो शायद उसका टंग मिसलिप हो गया होगा या फिर टंग स्लिप हो गया होगा, कुछ रीजन हो सकता है, लेकिन इतना बड़ा, इतनी बड़ी गलती कैसे हो सकती है, ठीक है ना। सोचनी, सोचने वाली बात है। खैर, तो किसी भी सिद्धांत अथवा किसी भी तथ्य को आंख बंद कर मान लेना बुद्धिमान लोगों का लक्षण नहीं होता है। हम वेदों के सिद्धांत की परीक्षा, जो आंख बंद कर मान लेता है उसे अंधभक्त कहते हैं, ठीक है। और हम वेदों के सिद्धांत की परीक्षा वेदों की साक्षी के द्वारा करेंगे, जिससे हमारी भ्रांति, जो डाउट्स हैं वो सब खत्म हो सके और जितने भी भ्रम है वो सब उनका निराकरण हो सके। अब पहला डाउट आता, आता है कि क्या वेदों में मांस भक्षण का कोई विधान है? मांस वगैरह खाने का कोई विधान है क्या? आजकल जो कहते हैं कि सनातन धर्म में मांस भक्षण का विधान नहीं है, लेकिन इसमें सच्चाई कितनी है चलिए देखते हैं। तो यजुर्वेद के आ, में इसका रेफरेंस मिलता है, मैंने रेफरेंस क्लियरली बताया है। यजुर्वेद के 1.1 में मिलता है कि वेदों में मांस भक्षण का स्पष्ट निषेध किया गया है। अनेक वेद मंत्रों में स्पष्ट रूप से किसी भी प्राणी को मारकर खाने का निषेध किया गया है। ये वाला मंत्र को देखिए, यजुर्वेद के 1.1 को, जैसे हे मनुष्यो, जो गौ आदि पशु है वे कभी भी हिंसा करने योग्य नहीं है, ठीक है। तो अब गौ आदि पशु हैं, सिर्फ गौ माता की बात नहीं की गई है, गौ आदि पशु है, जो चार पैर वाले जो पशु हैं वो सब कभी भी हिंसा करने वाले से हिंसा करने के योग्य नहीं है, मतलब उनको नहीं मारना चाहिए। अब आगे बात करते हैं यजुर्वेद के 40.7, जो लोग प्राणी मात्र को अपनी आत्मा के तुल्य जानते हैं, अर्थात जैसे अपना हित चाहते हैं वैसे ही अन्यों में भी वर्तते हैं। मतलब जैसे उनको, जैसे वो, जैसे देखो हर प्राणी खुद का अच्छा चाहता है, कोई नहीं चाहता भाई खुद का बुरा हो। तो जैसे आप हम जो है, आप या हो या फिर हम हो, जैसे हम खुद का हित चाहते हैं, खुद का अच्छा चाहते हैं, उसी तरह से हम दूसरों का भी अच्छा चाहते हैं, उनको शोक आदि प्राप्त नहीं होते, तो उनको कभी दुख नहीं होता, किसी भी चीज़ का उनको दुख नहीं होता। तो ये चीज़ आप याद भी रख लें, या तो आप नोट कर लें या तो आप याद भी रख लें, वेदों की वाणी है ये। तो जो लोग प्राणी मात्र को, कोई भी प्राणी हो, वो अपनी आत्मा के तुल्य जानते हैं, भाई जैसे उसमें जान है वैसे ही मे-, मेरे में जान है, तो मुझे इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। और जैसे अपना हित चाहते हैं, जैसे खुद का भलाई चाहते हैं, खुद को कोई कष्ट ना हो, खुद आराम से रहें जैसे वो चाहते हैं, उसी तरह से कोई दूसरा अगर कोई प्राणी है वो भी आराम से रहे, वो उसको कोई कष्ट ना हो, उसको कोई पीड़ा ना हो, तो अगर कोई ऐसी सोच रखता है वो कभी शोक यानी दुख को प्राप्त नहीं होते। ठीक है, अब आगे बात करते हैं अथर्ववेद का 6.140.2। यहां पर मेंशन मिलता है कि चावल खाओ, जौ खाओ, उड़द खाओ और तिल खाओ, तुम्हारे लिए यही रमणीय भोज्य पदार्थों का भाग, भाग है। तो ये बोलता कौन है? ये ईश्वर बोलते हैं हमें कि चावल खाओ, जौ खाओ, उड़द खाओ और तिल खाओ, तुम्हारे लिए यही रमणीय भोज्य पदार्थों का भाग है। तुम किसी भी नर और मादा की कभी हिंसा मत करो। कोई किसी भी प्रकार का मेल, चाहे वो जानवर हो, अ, इंसान हो, कुछ भी हो, तो किसी भी प्रकार के जानवर को, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उसके प्रति कभी हिंसा या वायलेंट, वायलेंट मत बनो। अब आगे बात करते हैं फिर अथर्ववेद का, जो नर और मादा भ्रूण यानी एम्ब्रियो और अंडो यानी एग या फिर ओवम का नाश से उपलब्ध हुए मांस को कच्चा या पकाकर खाते हैं, हमें उनका विरोध करना चाहिए। अथर्ववेद स्वयं कहता है। अथर्ववेद का रेफरेंस आप खुद चेक कर सकते हैं। तो, अ, यहाँ पर ऐसी बातें बताई गई हैं, तो <laughs> इससे तो क्लियर कट पता चलता है। फिर एक और रेफरेंस देखिए, अथर्ववेद कहता है कि निर्दोषों को मारना निश्चित ही महापाप है, हमारे गाय, घोड़े और पुरुषों को मत मार। इन मंत्रों से स्पष्ट है कि वेदों के अनुसार मांस भक्षण जो है वो निषेध है, रेस्ट्रिक्टेड है, नॉट अलाउड। अब आगे बात करते हैं, दूसरी शंका जो है वो क्या है कि क्या वेदों के अनुसार यज्ञों में पशु बलि का विधान है? अच्छा, मांस भक्षण का तो विधान नहीं है, इसका क्लियर कट वर्णन मिल, मिल गया है, तो क्या पशु बलि का विधान है? देखिए, पहला तो आपको आंसर इधर से ही मिल जाता है कि अगर एक जानवर को मारोगे नहीं तो भाई मांस तो वैसे मिलेगा नहीं, ठीक है, वो तो अपने हाथों से काट कर तो आपको चिकन बिरयानी नहीं खिलाएगा या फिर मटन बिरयानी तो खिलाएगा नहीं, क्लियर कट बात है। तो इससे पता भी चलता है इन बाकी के मंत्रों से कि पशु बलि का भी विधान नहीं होगा। लेकिन फिर भी आपकी मन की जो, फिर भी आपके मन में डाउट ऐसा आ सकता है कि यार मांस भक्षण का तो विधान नहीं है लेकिन बलि प्रथा का तो विधान होगा। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं, उत्तर जानने की कोशिश करते हैं। तो यज्ञ की महत्ता का गुणगान करते हुए वेद कहते हैं कि सत्यनिष्ठ विद्वान लोग यज्ञों द्वारा ही पूजनीय परमेश्वर की पूजा करते हैं। यज्ञो वै श्रेष्ठतम कर्म आदि आर्ष वचनों के अनुसार यज्ञ कर्म में सर्वश्रेष्ठ धर्मों का समावेश होता है। यज्ञ शब्द जिस यज धातु से बनता है उसके अर्थ देव पूजा, संगतिकरण और दान है। यज्ञ ना करने वाले के लिए वेद कहते हैं कि जो यज्ञमयी नौका पर चढ़ने में समर्थ नहीं होते वे कुत्सित अपवित्र आचरण करने वाले होकर यही इसी लोक में नीचे नीचे गिरते जाते हैं। तो जो लोग कहते हैं कि भाई हम आपको यज्ञ करने नहीं देंगे वगैरह वगैरह, तो इससे पता चलता है कि आ, वो जो व्यक्ति है वो आपको तो नीचे गिराने की कोशिश कर रहा है।
तो क्लियर कट बात है। तो वेद यज्ञ को परमेश्वर की प्राप्ति का साधन बताते हैं, जिसमें हिंसा का नाम भी नहीं है। वैदिक यज्ञों में पशु बलि का विधान भ्रांत धारणा मात्र है, उस, उससे ज्यादा कुछ नहीं। यज्ञ में पशु बलि का विधान मध्यकाल की देन है, यानी जो, जो, जो मिड टाइम था भारत का, वो सबसे ज्यादा गिरा हुआ टाइम था, ऐसा लग, ऐसा ही हम कह सकते हैं। जिस टाइम हमारे सनातन धर्म को सब लोग भूलने, भूलना चालू कर दिए, उसके प-, जो परंपरा है उसमें खोट शुरू हो गई, उसमें गलत चीज़ें ऐड होना शुरू हो गई। तो ये महाभारत के काल के बाद धीरे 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 जब कलयुग बढ़ने लगा और पाप का भार बढ़ना शुरू हुआ तो ये सब चीज़ें शुरू हो गई। प्राचीन काल में यज्ञों की, जो यज्ञों में पशु बलि आदि प्रचलित नहीं थे। मध्यकाल में जब गिरावट का दौर आया तब मांसाहार, शराब आदि का प्रयोग शुरू हो गया। मत मतांतरों को मानने वाले लोगों ने अपने मनमाने वेद भाष्य बनाकर वेद में मांसाहार, पशु बलि, गाय, घोड़े, बैल आदि का वध करने का, यानी उनको जान से मारने का जो विधि है वो सब प्रचार प्रसार करने लगे। तो जिसे देखकर मैक्स मूलर, विल्सन और ग्रिफिथ आदि पाश्चात्य विद्वान, इन सब लोगों ने वेदों में मांसाहार का भरपूर प्रचार कर न केवल पवित्र वेदों को कलंकित किया, अपितु लाखों निर्दोष प्राणियों को मरवाकर मनुष्य जाति को पापी बना दिया। मध्यकाल में हमारे देश में वाम मार्ग का प्रचार हो गया था। वाम मार्ग अब क्या होता है, जो कि मांस, मदिरा यानी दारू, मांस यानी फिश, मटन, एग, चिकन जो भी है, मदिरा यानी दारू, मैथुन यानी सेक्स और मीन यानी मछली आदि से मोक्ष की प्राप्ति मानता था। तो ये सब चीजें खाकर भी आप मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हो, ऐसा वाम मार्ग का प्रचलन हुआ। तो जो लोग बुरे लोग हैं वो ये सब चीजें अप्लाई करने लगे, क्योंकि भाई उनको मन को उनके मन को शांति मिलती थी, ठीक है, कि अरे अरे भाई हमारी मर्जी है, हम तो वो करेंगे, हमारी जो मर्जी है, तो अपनी जो मनमानी मर्जी ये सब शुरू करने लग गए। तो आचार्य सायण आदि यूँ तो विद्वान थे, पर वाम मार्ग से प्रभावित होने के कारण वेदों में मांस भक्षण एवं पशु बलि का विधान दर्शा बैठे। निरीह प्राणियों के इस तरह कत्लेआम और बोझिल कर्मकांड को देखकर गौतम बुद्ध एवं महावीर जी ने वेदों को हिंसा से लिप्त मानकर उन्हें अमान्य घोषित कर दिया, जिससे वेदों की बड़ी हानि हुई एवं अवैदिक मतों का प्रचार हुआ। तो जैसे कि जो बुद्धिज्म और जैनिज्म, इन सब मतों का प्रचार और प्रसार हुआ। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई गलत है या फिर सही है, यहां पर बात यह है कि अगर आप किसी चीज को आ, क्योंकि देखिए गौतम बुद्ध जी और महावीर जी जो संत हुए, बड़े-बड़े संत हुए, तो उन्होंने खुद बोला, गौतम बुद्ध जी खुद बोलते हैं कि पहले जो ब्राह्मण थे वो ऐसे हिंसा नहीं करते थे, लेकिन बाद में जो आए वो यज्ञों के नाम पर हिंसा वगैरह करने लगे। अध्वर शब्द जो है वो आता है और यज्ञ का मतलब अहिंसा होता है, ये गौतम बुद्ध जी और महावीर जी ने क्लियर कट कहा है अपने ग्रंथों में, तो इसमें तो कोई डाउट उठता ही नहीं है। और तो इससे अवैदिक मतों का प्रचार हुआ तो ये एक अलग चीज़ है कि वो वेदों को नकारने लगे कि यार वेदों में तो बलि प्रथा है तो उस चीज़ को हमें नहीं मानना चाहिए। खैर, वो तो एक डिटेल वाली बात है, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो क्षत्रिय धर्म का नाश होने से देश को गुलामी सहनी पड़ी। वेदों में मांस भक्षण के विधान के गलत प्रचार के कारण देश की कितनी हानि हुई, इसका अंदाजा नहीं लगाया जा सकता। कहाँ तो वेदों में जीव रक्षा और निरामिष भोजन यानी प्योर वेज का आदेश है, उसका ऑर्डर है, और कहाँ उसके विपरीत मतलब उसके ऑपोजिट में बताया गया है कि भाई पशु को मारने या फिर यज्ञों में बलि देना, तो ये सब बताया गया है। तो यहाँ पर बात यह है, सिर्फ ट्रांसलेशन में ही गलती हुई है, संस्कृत को समझने में गलती हुई है, बस समझ का फेर है और उससे ज़्यादा कुछ नहीं। समझ के फेर की वजह से एक गलत प्रथा आना शुरू हो सकता है। अगर कोई विद्वान व्यक्ति किसी समाज में ना रहे तो इसका हालत ये होता है, समाज का हालत। खैर, प्राचीन आर्ष भाषा, आर्य भाषा में मांस भक्षण, पशु बलि आदि का थोड़ा सा भी सिंबल नहीं है। स्वामी दयानंद जी ने वेदों का भाष्य करके इस भ्रांति का निवारण कर दिया। लेकिन जो वेद के विरोध का ही खाते हैं उनकी कोई दवा नहीं है, क्योंकि उनका तो उद्देश्य ही वेदों की प्रतिष्ठा को कम करना है। वेद में यज्ञ के लिए अध्वर शब्द का प्रयोग किया गया है, जिसका अर्थ निरुक्त के अनुसार हिंसा रहित कर्म है। अब ये निरुक्त क्या है? निरुक्त छह वेदांगों का एक पार्ट है, जिसको समझने के बाद हम वेदों के सही भाष्य को, सही स्वरूप को, सही ट्रांसलेशन को समझ सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे करके छह वेदांग आते हैं, तो छह वेदांग को अच्छे से स्टडी करने के बाद हम वेदों के सही अर्थ को समझ सकते हैं। वेद के कुछ मंत्र है जो हैं वो देखने योग्य हैं। तो पहले ऋग्वेद के मंत्र को देखते हैं। ऋग्वेद के 1.1.4, तो यहाँ पर बताया गया है कि हे ज्ञान स्वरूप परमेश्वर, तू हिंसा रहित यज्ञों में यज्ञ यज्ञों अध्वर में ही व्याप्त होता है और ऐसे ही यज्ञों को सत्यनिष्ठ विद्वान लोग सदा स्वीकार करते हैं। तो जो अध्वर यानी अहिंसा मतलब हिंसा रहित यज्ञ में ही तो व्याप्त होता है। हिंसा रहित जिस यज्ञ में कोई प्रकार की वायलेंस नहीं होता, उसी में वो व्याप्त होता है और ऐसे यज्ञ को जितने इंटेलिजेंट लोग हैं उसको स्वीकृति देते हैं, अप्रूव करते हैं। यज्ञ के लिए अध्वर हिंसा रहित शब्द का प्रयोग ऋग्वेद के इस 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 पार्ट में, सामवेद के 2.4.2, अथर्ववेद के 4.2, 4.3, अथर्व फिर अथर्ववेद के 1.4.2। तो मैंने इसे डिटेल में नहीं बताया कि क्या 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 है, तो डिटेल नहीं बताया, तो आप खुद चेक कर सकते हैं। ठीक है, हर एक चीज़ को डिटेल में बताऊंगा तो वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो जाएगा। तो इन सब मंत्रों में क्लियर कट बताया गया है। अध्वर शब्द का प्रयोग चारों वेदों में अनेक मंत्रों में होने से यह सिद्ध होता है कि यज्ञ में हिंसा जो कर्म है, किसी को मारना जो कर्म है वो निषिद्ध है, वो अलाउड नहीं है। फिर पशु बलि का तो कहीं पर क्वेश्चन उठता ही नहीं है।
तो यजुर्वेद के 36.20 36.18, हे प्रभु मुझे सब प्राणी मित्र की दृष्टि से देखें, मैं सब प्राणियों को मित्र की प्रेममय दृष्टि से ही देखूं, हम सब आपस में मित्र की दृष्टि से ही देखें। फिर यजुर्वेद में यज्ञ को श्रेष्ठतम कर्म कहते हुए पशु रक्षा का उपदेश किया गया है। यजुर्वेद के 6.11 में पति पत्नी को उपदेश है कि पशुओं की रक्षा करे। यजुर्वेद के 14.8 जहां पर वर्णन मिलता है कि हे मनुष्य, तुम दो पैर वाले अर्थात अन्य मनुष्यों एवं चार पैर वाले अर्थात पशुओं की रक्षा सदा किया करो। चारों वेदों में अनेक मंत्रों से यह सिद्ध होता है कि यज्ञों में पशु बलि तो दूर किसी भी प्रकार की हिंसा अलाउड नहीं है। अतः यह जो डाउट केवल अनर्गल प्रलाप है, केवल और केवल प्रोपागेंडा है और उससे उसके अलावा और कुछ नहीं कि जो प्रोपागेंडा है कि वेद यज्ञ में पशु बलि का विधान करते हैं। ठीक है, तो ये बस एक प्रोपागेंडा है, इसमें इसका वास्तविकता के साथ कोई संबंध नहीं है। अब आगे बात करते हैं, तो जो तृतीय शंका है, जो थर्ड डाउट है, क्या वेदों में वर्णित अश्वमेध, नरमेध, अजमेध, गोमेध में घोड़ा, इंसान या गौ यानी गाय की यज्ञों में बलि देने का विधान है क्या? तो मेध का मतलब तो हिंसा करना होता है। अश्वमेध यानी अश्व के प्रति हिंसा, नरमेध यानी नर के प्रति हिंसा, अजमेध यानी अज के प्रति हिंसा, गोमेध यानी गौ यानी गौ माता के प्रति हिंसा। तो इसका मतलब तो ये हुआ, अरे तुमने तो हमें तो एलिगेशन लगा दिया, ले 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 ले, रुको जरा, सब्र करो, आगे देखो। तो उत्तर यह है कि देखो, मेध शब्द के तीन अर्थ हैं। संस्कृत में मेध शब्द के तीन अर्थ हैं। मेधा अथवा शुद्ध बुद्धि को बढ़ाना, दूसरा लोगों में एकता अथवा प्रेम को बढ़ाना, तीसरा है हिंसा। जैसा कि मैंने कहा कि अध्वर शब्द यज्ञों में आता है तो हिंसा का तो कहीं पर सवाल उठता नहीं है। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। इसीलिए मेध से केवल हिंसा शब्द का जो है अर्थ ग्रहण करना उचित नहीं है। जब यज्ञ को अध्वर अर्थात हिंसा रहित कहा गया है तो उसके संदर्भ में मेध का अर्थ हिंसा क्यों लिखा जाए? ठीक है, बुद्धिमान व्यक्ति मेधावी कहे जाते हैं। इसी तरह लड़कियों का नाम मेधा, सुमेधा इत्यादि रखा जाता है, तो क्या ये नाम उनके हिंसक होने के कारण रखे जाते हैं या बुद्धिमान होने के कारण? जरा सोचने वाली बात है, दिमाग लगाने वाली बात है, दिमाग की खोपड़ी को खोलकर सोचने वाली बात है। ठीक है, नैरो माइंडसेट वाले उनके ऊपर से जाएगा। ठीक है, तो जो नैरो माइंडसेट रखने वाले होते हैं वो कृपया पोगो देखें, अच्छा चैनल है। तो अश्वमेध शब्द का अर्थ यज्ञ में अश्व की बलि देना नहीं है, अपितु शतपथ ब्राह्मण के इस इस रेफरेंस के अनुसार राष्ट्र के गौरव, कल्याण और विकास के लिए किए जाने वाले सभी कार्य अश्वमेध हैं। तो फिर से मैं बता देता हूं, शतपथ ब्राह्मण के 13.1.6.3 और फिर 13.2.2.3 के अनुसार राष्ट्र के गौरव, कल्याण और विकास के लिए किए जाने वाले सभी कार्य अश्वमेध हैं।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि शतपथ ब्राह्मण के अनुसार राष्ट्र के गौरव, कल्याण और विकास के लिए किए जाने वाले सभी कार्य जो है वो अश्वमेध हैं। शतपथ ब्राह्मण के 13.1.6.3 और 13.2.2.3 के अनुसार राष्ट्र के गौरव, कल्याण और विकास के लिए किए जाने वाले सभी कार्य अश्वमेध हैं। अब आगे बात करते हैं। <clears throat> गोमेध का अर्थ यज्ञ में गौ की बलि देना नहीं है, अपितु अन्न को, फूड को दूषित होने से बचाना, अपनी इंद्रियों को वश में रखना, सूर्य किरणों, सूर्य की किरणों से उचित उपयोग लेना, धरती को पवित्र या साफ रखना गोमेध यज्ञ है। क्योंकि गो के अर्थ अन्न भी होता है, इंद्रिय भी होता है, यानी सेंसेस होता है, अन्न यानी फूड होते हैं, सूर्य का किरण सनशाइन होता है, पृथ्वी यानी अर्थ होता है। ठीक है, इंग्लिश में भी समझाना पड़ा ताकि आ, किसी को कोई कॉम्प्लेक्स वर्ड ना लगे, ठीक है, कि यार ये क्या क्या बोल रहा है। ठीक है, <clears throat> तो चलो आगे बात करते हैं। नरमेध का अर्थ मनुष्य की बलि देना नहीं है, अपितु मनुष्य की मृत्यु के बाद उसके शरीर का वैदिक रीति से दाह संस्कार करना नरमेध यज्ञ है। मनुष्यों को उत्तम कार्यों के लिए प्रशिक्षित, ट्रेनिंग देना और संगठित करना, ट्रेनिंग देना और यूनाइट करना नरमेध यज्ञ यानी पुरुषमेध या नृमेध यज्ञ कहलाता है। तो ये एक मिशन की तरह है। अजमेध का अर्थ बकरी आदि की यज्ञ में बलि देना नहीं है, अपितु अज कहते हैं बीज, अनाज या धान आदि को। इस प्रकार कृषि की पैदावार बढ़ाना अजमेध है। इसका सीमित अर्थ अग्निहोत्र में धान आदि की आहुति देना भी होता है। उसके बाद आता है चौथा डाउट। यजुर्वेद मंत्र के 24.29 में हस्तीन आलभते अर्थात हाथियों को मारने का विधान है। इस अरे अब तो आप पकड़े गए। तो चलिए देखते हैं सच्चाई क्या है। लब धातु से बनने वाले आलंब शब्द का अर्थ मारना नहीं, अपितु अच्छी प्रकार से प्राप्त करना, स्पर्श करना या देना होता है। हस्तीन शब्द का अर्थ अगर हाथी ले तो इस मंत्र में राजा को अपने राज्य के विकास हेतु हाथी आदि का प्राप्त करना, अपनी सेना को सुदृढ़ करना बताया गया है। यहां पर हिंसा का कोई विधान नहीं बताया गया। तो सीधी सी बात है। पारस्कर गृह सूत्र के 2.2.16 में कहा गया है कि आचार्य ब्रह्मचारी का आलंब अर्थात हृदय का स्पर्श करता है। यहां आलंब का अर्थ टच करना है। पारस्कर सूत्र के 1.8.8 में भी आया है कि वर वधु के दक्षिण कंधे, राइट वाले कंधे के ऊपर हाथ ले जाकर उसके हृदय का स्पर्श करे। यहां पर भी आलंब का अर्थ स्पर्श आया है, यानी टच करना आया है।
तो आप ही बताइए, अगर यहाँ पर आलंब, आलंबन जो शब्द का अर्थ मारना ही ग्रहण करें तो यह कैसे युक्ति संगत एवं तर्क संगत होगा? तो मतलब वर मतलब वर और वधु की शादी हो रही है और वर जो है वो सीधा चाकू लेकर इसके जो हृदय में सीधा आलंबन कर दे, यानी उसको मार दे। क्या लॉजिक है भाई? शादी है कि बर्बादी है? तो <clears throat> सोचना चाहिए आप सभी को। तो शंका, पांचवी शंका ये आती है कि वेद ब्राह्मण एवं सूत्र ग्रंथों में संज्ञापन शब्द आया है, जिसका अर्थ पशु को मारना है। कितना सच है? अब संज्ञापन शब्द के अर्थ को हमें समझना होगा। संज्ञापन शब्द का अर्थ ज्ञान देना, दिलाना तथा मेल कराना है। तो इसमें से मारने वाला जो पार्ट है वो कहीं पर भी नहीं आता है, ठीक है। अथर्ववेद के 6.10.14 और 15 में लिखा है कि तुम्हारे मन का ज्ञानपूर्वक अच्छी प्रकार संज्ञापन यानी मेल हो, तुम्हारी हृदयों का ज्ञानपूर्वक अच्छी प्रकार मेल हो। इसी प्रकार शतपथ ब्राह्मण के 1.4 में एक आख्यानिका है, यानी एक्सप्लेनेशन है, जिसका अर्थ है मैं वाणी में तुझे मन से अधिक अच्छी हूं, तू जो कुछ मन में चिंतन करता है मैं उसे प्रकट करती हूं। यानी वाणी, यानी जो वर्ड्स होते हैं वो मन के ही एक्सप्लेनेशन होते हैं। आपका माइंड जैसा होता है आपके वर्ड्स भी उसी तरह से एक्सप्लेन्ड होते हैं। आपके वर्ड्स आपके माइंड सेट को रिप्रेजेंट करता है, सिंपल सी बात है, यही बात बताई गई है। तो मैं उसे अच्छी प्रकार से दूसरों को जतलाती हूँ, संज्ञापयामी। तो संज्ञापन शब्द का मेल के स्थान पर हिंसा परक अर्थ करना अज्ञानता का परिचायक है। यानी अब संज्ञापन शब्द के तीन अर्थ जो हैं मैंने आपको बता दिए, अलग-अलग अर्थ से अलग-अलग शतपथ ब्राह्मण में जो एक आख्यानिका से मैंने आपको बताया, आपको ये पता चला होगा कि संज्ञापन शब्द का जो अर्थ है वो रिप्रेजेंट करना है, एक्सप्लेन करना है, प्रेजेंट करना है। तो इसका मतलब किसी को बलि देना, किसी का सर काटना नहीं होता। अब छठी शंका, वेदों में गोघ्न शब्द आता है जिसका सीधा अर्थ है गौ को मारना, शत्रुघ्न यानी शत्रु का संहार करने वाला। तो गोघ्न शब्द का अर्थ क्या होगा कि गौ को मारना, तो अर्थात गाय को वध करने का आदेश है। तो क्या यह सच है? तो चलिए इसकी सच्चाई जानने का प्रयास करते हैं। उत्तर में गोघ्न शब्द में हन धातु का प्रयोग है जिसके दो अर्थ हैं, हिंसा और गति। गोघ्न में उसका गति अथवा ज्ञान, गमन, प्राप्ति के विषयक अर्थ हैं। मुख्य भाव यहां प्राप्ति का है, अर्थात जिसे उत्तम गौ प्राप्त कराई जाए। ठीक है। हिंसा के प्रकरण में वेद का उपदेश गौ हत्या करने वाले से दूर रहने का है। ऋग्वेद के 1.114.10 में लिखा है कि जो गोघ्न गौ की हत्या करने वाला है वह नीच पुरुष है।
जो गोघ्न मतलब गौ को मारने वाला, गौ की हत्या करने वाला है, वह नीच पुरुष है, वह तुमसे दूर रहे। वेदों के कई रेफरेंस से पता चलता है कि हन का प्रयोग किसी के निकट जाने या पास पहुँचने के लिए भी किया जाता है। तो ये मैंने पहला रेफरेंस बताया जहाँ पर गोघ्न यानी गौ की हत्या करने वाला है वो नीच पुरुष है, तो यहाँ पर यह अर्थ लिया, लिया जाएगा। अब अथर्ववेद के छठे मंडल के 101 सूक्त के पहले मंत्र में आता है कि मैं पति को पत्नी के पास जाने का उपदेश है। इस मंत्र का यह अर्थ पति पत्नी के पास जाए ये होता है, ना कि पति द्वारा पत्नी को मारना। ठीक है, तो यहाँ पर भी वो जो गोघ्न वाला शब्द जो आता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि पति द्वारा पति पत्नी को पीटना, तो इसका मतलब ये नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि पति पत्नी के पास जाए यानी गमन कर रहे, गमन करने का जो रेफरेंस है वो इस पार्ट में लिया गया है। तो इसीलिए हनन का केवल हिंसा अर्थ में प्रयोग करना भ्रम फैलाने के अलावा और कुछ नहीं है। सातवीं शंका, सातवां डाउट है कि वेदों में अतिथि को भोजन में गौ आदि का मांस पकाकर खिलाने का आदेश है। कितना सच है चलिए जानते हैं। ऋग्वेद के दसवें मंडल के अड़सठवें सूक्त के तीसरे मंत्र में अतिथिर निर्गाह का अर्थ अतिथियों के लिए गौएँ किया गया है। तो वेद के विरोधी इसका तात्पर्य ये लेते हैं, इसका मतलब ये निकालते हैं कि किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति के आने पर गाय के मांस को काटकर उसे ही खिलाया जाए। तो यहाँ पर जो डाउट यानी भ्रम यानी प्रोपागेंडा बना है उसका मुख्य कारण अतिथिनी शब्द को समझने में गलती है, मिसअंडरस्टैंडिंग है। यहाँ पर उचित अर्थ बनता है ऐसी गोएँ जो अतिथियों के पास दानार्थ लाई जाए, दान के रूप में वो लाई जाए, ऐसी गोएँ जो अतिथियों को दान के रूप में लाई जाए, उन्हें दान की जाए, उन्हें दिया जाए। मोनियर विलियम ने भी अपने संस्कृत इंग्लिश जो डिक्शनरी है वहाँ पर अतिथिज्ञ, अतिथिज्ञ का अर्थ to whom guest should go, तो ये पेज नंबर 14 में है, ठीक है। मोनियर विलियम डिक्शनरी के पेज नंबर 14 में इसका वर्णन मिलता है, अर्थात जिसके पास अतिथि प्रेमवश जाएँ, ऐसा किया गया है। श्री जो ब्लूमफील्ड ने भी इसका अर्थ प्रेजेंटिंग काउस टू गेस्ट, अर्थात अतिथियों को गोएँ भेंट करने वाला ही कहा गया है। तो मारकर जरूरी नहीं है कि उनको मारकर ही भेंट किया जाए, तो कहीं पर तो मांस खाना या फिर मांस परोसना इसके बारे में तो नहीं बताया गया है, ठीक है। तो अतिथि को गोमांस जो परोसने वाली जो बात है वो प्रोपेगेंडा के अलावा और कुछ नहीं है। इन सब बातों से तो यही पता चलता है। आशा करता हूं मेरी बातें जो है आपको डिटेल में समझ में आ रही होगी। तो अब आठवीं जो आठवां डाउट है कि वेदों में बैल को मारकर खाने का आदेश है। उत्तर यह है कि यह भी एक भ्रांति ही है कि वेदों में बैल को मारकर खाने का आदेश है। वेदों में जैसे गऊ के लिए अघन्या अर्थात ना मारने योग्य शब्द का प्रयोग है, उसी प्रकार से बैल के लिए अघन्य शब्द का प्रयोग है।
यजुर्वेद के 12.73 में अघन्या शब्द का प्रयोग बैल के लिए हुआ है। इसकी पुष्टि सायणाचार्य ने काण्व संहिता में भी की है। इसी प्रकार अथर्ववेद के 9.4.17 में लिखा है कि बैल सींगों से अपनी रक्षा स्वयं करता है, परंतु मानव समाज को भी उसकी रक्षा में भाग लेना चाहिए। उसके बाद अथर्ववेद के उसी मंडल के उसी सूक्त के 19वें मंत्र में अगर हम देखें तो उस मंत्र में बैल के लिए अघन्य और गौ के लिए अघन्या शब्दों का वर्णन मिल सकता है, मिलता है। तो इसे पता चलता है कि अघन्य और अघन्य यानी मा, ना मारने योग्य, ठीक है, हिंसा ना करने योग्य। अब आगे बात करते हैं। यहां पर लिखा है कि ब्राह्मणों को ऋषभ यानी बैल का दान करके यह दाता अपने को स्वार्थ त्याग द्वारा श्रेष्ठ बनाता है। मतलब अपने जो अपने को स्वार्थ, अपना जो स्वार्थ है उसको त्याग करता है, क्योंकि हमारी इंडिया जो है बहुत पुरानी और एग्रीकल्चरल कंट्री रही है, गाय और बैलों का देश रहा है। तो, तो जो गाय और बैल का दान करता है तो वो बहुत ही अनमोल होते हैं हमारे लिए, वो बहुत ज़्यादा, क्योंकि एग्रीकल्चर में हम उनको यूज़ करते हैं ना, तो भाई सबसे ज़्यादा तो उनकी ही पूजा होनी चाहिए और उनको सबसे ज़्यादा रेस्पेक्ट देनी चाहिए, क्योंकि हम उनके ही ऊपर डिपेंडेंट थे, ठीक है। तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशंस उनसे मिलते हैं, एग्रीकल्चरल काम सारे होते। अब तो भाई ट्रैक्टर की टेक्नोलॉजी आ गई है, वो एक अलग चीज़ है, लेकिन पहले तो ऐसे होता था। तो वो अपनी गौशाला में बैलों और गौओं की पुष्टि देखता है। ये दाता अपने को स्वार्थ के त्याग द्वारा, मतलब क्योंकि वो दान कर रहा है तो अपने स्वार्थ का त्याग कर रहा है, अपने वेल्थ का त्याग कर रहा है, तो वो खुद श्रेष्ठ बनता है, वो महान बनता है। वो अपनी गौशाला में बैलों और गौ की पुष्टि देखता है, उनको न्यूट्रिशियस फला फूला होता हुआ देखता है। अथर्ववेद में जो इस मंत्र में 9.4.20 उसमें कहा गया है कि जो सत्पात्र में, सत्पात्र मानी सत, सही पात्र में वृषभ का दान करता है, मतलब जो सुपात्र होता है, जो दान के योग्य होता है, ऐसे किसी को दान नहीं देना है, जो मतलब जिसको देना चाहिए उसको अगर कोई दान करता है तो उसकी गौएं, संतान आदि उत्तम रहती है। इन रेफरेंस से पता चलता है कि गौ के साथ साथ बैल की रक्षा का वेद संदेश देते हैं, उनके केयरिंग का, उनके ओवरऑल हेल्थ का भी सही रखने का भी संदेश देते हैं। तो कहीं पर उनको मारने की बात नहीं की गई है। अब वेदों में क्या वृद्ध गौ अथवा बैल को मारने का विधान है? तो शंका का कारण ऋग्वेद के आठवें मंडल के तैंतालीसवें सूक्त के ग्यारहवें मंत्र के अनुसार बंध्या गौ की अग्नि में आहुति देने का विधान बताया गया है। यह अर्थ जो है सर्वदा अशुद्ध है। तो यहाँ पर बताया गया कि बंध्या गौओं की अग्नि में आहुति देने का विधान, तो ये जो अर्थ है ये बिल्कुल भी लॉजिकल नहीं है। क्यों नहीं है, मैं हम बताते हैं आगे।
इस मंत्र का वास्तविक अर्थ निघंटु के 3.3 के अनुसार यह है कि जैसे महान सूर्य आदि भी जिसके प्रलय काल में वसा यानी अन्न और भोज्य के समान हो जाते हैं, इसका शतपथ ब्राह्मण के अनुसार, शतपथ ब्राह्मण के 5.1.3 के अनुसार अर्थ है कि पृथ्वी भी जिसके अन्न के समान भोज्य है, ऐसे परमेश्वर की नमस्कार पूर्वक स्तुतियों से सेवा करते हैं। वेदों के विषय में <clears throat> वेदों के विषय में इस भ्रांति के होने का मुख्य कारण वशा, उक्षा और ऋषभ आदि शब्दों के सही अर्थ को ना समझ पाना होता है। <clears throat> तो यज्ञ प्रकरण में उक्षा और वशा दोनों शब्दों के औषधि परक अर्थ हैं जिन्हें अग्नि में डाला जाता है। शायणाचार्य और मोनियल विलियम्स के अनुसार उक्षा शब्द के अर्थ सोम, सूर्य, ऋषभ नामक औषधि है। वशा शब्द के अन्य अर्थ अथर्ववेद के 1.10.1 के अनुसार ईश्वरीय नियम और नियामक शक्ति है। शतपथ ब्राह्मण के 1.8.3.15 के अनुसार वशा का अर्थ पृथ्वी भी है। अथर्ववेद के 20.103.15 के अनुसार वशा का अर्थ संतान को वश में रखने वाली उत्तम स्त्री भी होती है। तो इस सत्य को ना समझकर वेद मंत्रों का अनर्थ करना निंदनीय ही है। अब दसवें शंके की ओर आते हैं, दसवां डाउट की ओर आते हैं। वेदादि धर्म ग्रंथों में मांस शब्द का प्रयोग हो उल्लेख है, तो इस, इसका अर्थ तो मांस खाना है। तो अगर कोई ऐसा सोचता है कि मांस शब्द का प्रयोग है और इसका मतलब मांस खाना है, तो उसको संस्कृत का रद्दी भर भी नॉलेज नहीं है। तो मांस शब्द का प्रयोग मांसोदनम के रूप में हुआ है, इसे बदलकर किसी मांसभक्षी ने मांसोदनम अर्थ कर दिया है। तो यहाँ पर मांस एक दाल के रूप में वर्णित है, यहाँ मांस का तो प्रश्न ही नहीं उठता। आयुर्वेद सुश्रुत संहिता के शरीर अध्याय दो में गर्भवती स्त्रियों के लिए मांसाहार को सख्त मना करता है और उत्तम संतान पाने के लिए मांस सेवन को हितकारी कहता है। इससे क्या स्पष्ट होता है कि यही कि मांस शब्द का अर्थ मांसाहार नहीं, अपितु इसमें दाल आदि को खाने का आदेश है। फिर भी अगर कोई मांस को मांस ही कहना चाहे तब भी मांस को निरुक्त 4.1.3 के अनुसार मनन साधक बुद्धिपूर्वक और मन को अच्छी लगने वाली वस्तु जैसी फल का गूदा, खीर आदि को कहा गया है। प्राचीन ग्रंथों में मांस अर्थात गूदा खाने के अनेक प्रमाण मिलते हैं, जैसे चरक संहिता में आम्र मांसम यानी आम का गूदा, खजूर मांसम यानी खजूर का गूदा यानी उसका जो फ्लेश वाला पार्ट होता है। तो इसका मतलब ये नहीं कि किसी एनिमल का ही फ्लेश हम खा रहे हैं, ठीक है। तो तैत्तिरीय संहिता के 2.32.8 में दही, शहद और मांस को कहा गया, हाँ, तो आ, दही, इससे यही जो सिद्ध होता है कि वेदादि शास्त्रों में जहां पर मांस शब्द आता, आता है अथवा मांस के रूप में भी जिसका प्रयोग हुआ है उसका अर्थ दाल अथवा फलों का मध्य भाग अर्थात गूदा है।
उसके बाद बात करते हैं कि वेदों में यज्ञ में घोड़े की बलि देने का और घोड़े का मांस पकाने का आदेश है। तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ये डाउट जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो इसके बारे में भी उत्तर जान ही लेते हैं। तो यजुर्वेद के 25वें अध्याय में सायण, महीधर, उवट, ग्रिफिथ और मैक्समुलर आदि ने अश्वहिंसा परक अर्थ किए हैं। इसका मुख्य कारण वजिनम अर्थ के, जो वाजिनम ये जो शब्द है वाजिनम, इस शब्द के अर्थ को ना समझना है। वाजिनम का अश्व के साथ साथ अन्य अर्थ है शूर, बलवान, गतिशील और तेज। तो यजुर्वेद के 25.34 मंत्र का अर्थ करते हुए सायण लिखते हैं कि अग्नि से पकाए मरे हुए तेरे अवयवों से जो मांसरस उठता है वह वह भूमि या तृण पर ना गिरे, वह चाहते हुए देवों को प्राप्त हो। इस मंत्र का अर्थ स्वामी दयानंद लिखते हैं, हे मनुष्य, जो ज्वर आदि से पीड़ित अंग हो उन्हें वैद्य जनों से निरोग कराना चाहिए, क्योंकि उन वैद्य जनों द्वारा जो औषध दिया जाता है वह रोगी जन के लिए हितकारी होता है। एवं मनुष्य को व्यर्थ वचनों का उच्चारण ना करना चाहिए, किंतु विद्वानों के प्रति उत्तम वचनों का ही सदा प्रयोग करना चाहिए। अश्व की हिंसा के विरुद्ध यजुर्वेद के 13.47 मंत्र का शतपथकार ने अर्थ लिखा है कि अश्व की हिंसा ना कर। यजुर्वेद 25.44 में यज्ञ में घोड़े की बलि के समर्थन में अर्थ करते हुए सायण जी लिखते हैं कि हे अश्व, तू अन्य अश्वों की तरह मरता नहीं, क्योंकि तुझे देवत्व प्राप्ति होगी और ना हिंसित होता है, क्योंकि व्यर्थ हिंसा का यहाँ अभाव है। प्रत्यक्ष रूप में अवयव नाश होते हुए ऐसा कैसे कहते हो? तो उनका ये जो कहना है ये प्रत्यक्ष रूप में अवयव का मतलब प्रत्यक्ष प्रमाण उनके सामने है कि एक अश्व की बलि दी जा रही है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं कि बलि नहीं दी जा रही है या फिर उनकी हिंसा नहीं हो रही है। तो ये तो कहीं पर भी लॉजिकल ठहरा, ये बात जो कहीं पर भी लॉजिकल ठहरता नहीं है। तो इसका उत्तर देते हैं कि सुंदर देवयान मार्गों से देवों को तो प्राप्त होता है, इसीलिए ये हमारा कथन सत्य है। इस मंत्र का स्वामी दयानंद सरस्वती जी जो हैं वो बहुत लॉजिकल अर्थ करते हैं और वो ये कहते हैं कि जैसे विद्या से अच्छे प्रकार प्रयुक्त अग्नि, जल, वायु इत्यादि से युक्त रथ में स्थित हो के मार्गों से सुख से जाते हैं, वैसे ही आत्मज्ञान से अपने स्वरूप को नित्य ज्ञान के मरण और हिंसा के डर को छोड़कर दिव्य सुखों को प्राप्त होते हैं। अब बारहवीं शंका यह है कि क्या वेदों के अनुसार इंद्रदेव बैल खाते हैं? तो इंद्र द्वारा बैल, ये भी एक बहुत पॉपुलर डाउट है। तो इंद्र द्वारा बैल खाने के समर्थन में ऋग्वेद के 10.28.3 और 10.83.14 मंत्र का उद्धरण किया गया है। यहाँ पर वृषभ और उक्षण शब्दों के अर्थ से अनभिज्ञ लोग जो है उसका अर्थ जो है वो बैल कर देते हैं। वैसे वृषभ का मतलब बैल भी होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ हर जगह पे बैल ही लगाया जाए। ऋग्वेद में लगभग 20 स्थलों पर अग्नि को पैंसठ स्थलों पर इंद्र को और ग्यारह स्थलों पर सोम को और तीन स्थलों पर पर्जन्य को, पाँच स्थलों पर बृहस्पति को, पाँच स्थलों पर रुद्र को वृषभ कहा गया है। व्याख्याकारों के अनुसार वृषभ का अर्थ यज्ञ है। उक्षण शब्द का अर्थ ऋग्वेद में अग्नि, सोम, आदित्य, मरुत आदि के लिए प्रयोग हुआ है। जब वृषभ और उक्षण शब्दों के इतने सारे अर्थ वेदों में दिए गए हैं, तब व्यर्थ ही बैल अर्थ कर उसे इंद्र को खिलाना युक्ति संगत एवं तर्कपूर्ण नहीं है, ना लॉजिकल है ना रीजनेबल है। तो इसी संदर्भ में ऋग्वेद के 2.52.1 में इंद्र के भोज्य पदार्थ निरामिष ध्यान, करंभ, पुरोडस तथा पेय सोमरस है, ना कि बैल। तो ये अलग अलग प्रकार के ड्रिंक्स है जो कि डिटेल में मैं कभी इसके बारे में भी आपको बताऊँगा आ, कभी अपकमिंग स्ट्रीम्स में। धीरे धीरे मैं हर एक श्लोकों के ऊपर मैं आपको डिटेल में बताऊँगा और बहुत जल्द मैं भगवत गीता के ऊपर भी मैं बहुत कुछ डिटेल में एक सरप्राइज लाने वाला हूँ। वैसे फ्री रखूँगा सबके लिए, ठीक है, तो उसके लिए भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार से भगवत गीता के श्लोकों को समझाऊँगा जो किसी ने नहीं समझाया होगा। तो वेदों में गौ का क्या स्थान है? उत्तर यह है कि यजुर्वेद के 8.43 में गाय का नाम ईड़ा, रंता, हव्या, काम्या, चंद्रा, ज्योति, अदिति, सरस्वती, मही, विश्रुति और अघन्या कहा गया है। स्तुति की पात्र होने से, यानी प्रशंसा का पात्र होने से, प्रशंसा का पोजीशन वो पाने से वो ईड़ा, रमयित्री होने से वो रंता, इसके दूध की यज्ञ में आहुति दी जाने के लिए वो हव्या, चाहने योग्य होने से काम्या, हृदय को प्रसन्न करने से चंद्रा, क्योंकि गायों में जो है काउ हगिंग थेरेपी आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलित है, तो क्या है वो सब इंटरनेट में आप लोग चेक कर लीजिएगा। तो हृदय को प्रसन्न करने से इसके ऊपर मैंने शॉर्ट भी बनाया था सनातनी लेजेंड लाइट के ऊपर, तो वो हृदय को प्रसन्न भी करती है, उसके लिए उन, उसका नाम है चंद्रा। अखंडनीय होने से अदिति, दुग्धवती होने से सरस्वती, महिमशालिनी होने से मही, विविध रूप से श्रुत होने से विश्रुति तथा ना मारी जाने योग्य होने से अघन्या कहलाती है। अघन्या शब्द में गाय का वध ना करने का संदेश इतना स्पष्ट है कि विदेशी लेखक भी उसे भली प्रकार से स्वीकार करते हैं। हे गौ, तुम पूज्य हो, तुम्हारी पूज्यता में मैं प्राप्त करूं। तो ये बात यजुर्वेद के तीसरे अध्याय के बीसवें श्लोक में बताई गई है। मैं फिर उसके बाद आता है कि मैं समझदार मनुष्य को कह देता हूं कि तू बेचारी बेकसूर गाय की हत्या मत कर, वह अदिति है, काटने चीरने योग्य नहीं है। फिर ऋग्वेद का एक और रेफरेंस आता है 8.101.15। फिर उस देवी को, गऊ को मनुष्य अल्प बुद्धि होकर मारे काटे नहीं, तो ये बात भी ऋग्वेद में आता है। निरपराध की हत्या बड़ी भयंकर होती है, अतः तू हमारे गाय, घोड़े और पुरुष को मत मार। अथर्ववेद में आता है गौ वध, गोए वधशाला में ना जाएँ, तो ये बात भी ऋग्वेद में आता है 28.4 बताया जाए, बताया गया है कि गोएँ जो हैं वो वधशाला में ना जाएँ, गाय का वध मत कर। ये बात यजुर्वेद के तेरहवें अध्याय के तैंतालीसवें मंत्र में है। वे लोग मूर्ख हैं जो कुत्ते से या गाय के अंगों से यज्ञ करते हैं। तो ये बात क्लियर कट बताई गई है कि वे लोग मूर्ख होते हैं जो कुत्ते से या गाय के अंगों से यज्ञ करते हैं। ये बात कहाँ मिली है? अथर्ववेद के 7.5.5। इसके अतिरिक्त भी वेदों में अनेक मंत्र गौ रक्षा के लिए दिए गए हैं। आप स्वयं ही विचार करें कि जब वेदों में गौ रक्षा की इतनी स्पष्ट साक्षी है, तब उन्हीं वेदों में यज्ञ में पशु हिंसा का संदेश कैसे हो सकता है? क्योंकि एक तरफ आप एक पशु को बचा रहे हो और दूसरों को उड़ा रहे हो, मार के खा रहे हो, तो क्या लॉजिक हुआ? तो इसको बचाने का कोई रीज़न भी नहीं बनता है। तो कहीं ना कहीं इससे हमको पता चलता है कि हम आ, वैसे बहुत से जगह पर आ, ये बात बताई गई है कि किसी पशु को मत मार, किसी, किसी पशु को मत खा, तो यज्ञ में पशु हिंसा का संदेश कैसे हो सकता है? तो क्या इस आ, तो अब किसी का तर्क ये हो सकता है कि भाई वेदों में पशु हिंसा इसीलिए हो रही है कि देवताओं को संतुष्ट किया जा सके। तो वो देवता क्यों कैसे हुए जो देवता खुद को ही संतुष्ट नहीं कर सकता? वैसे वो देवता तो इसीलिए है क्योंकि वो अपने आप में ही संतुष्ट है, <clears throat> वो अपने आप में ही सेटिस्फाइड है, इसीलिए तो वो देवता है। तो अगर वो अपने आप में सेटिस्फाइड नहीं है तो वो तो इंसान से भी गया गुजरा हुआ। और क्या वो इतना शक्तिशाली नहीं है कि वो खुद ही आकर खुद जाकर खा ले? उसको आपको खिलाने की क्या ज़रूरत है या फिर प्रदान करने की क्या ज़रूरत है? ठीक है, तो वेदों में गौ हत्या करने वाले के लिए क्या विधान है? वेदों में गाय हत्यारे के लिए कठिन से कठिन दंड का विधान है। जो गौ हत्या करने वाला हो उसे मृत्युदंड दिया जाए। तो ये बात यजुर्वेद के तीसवें अध्याय के अठारहवें श्लोक में मिलता है। हे गौ, तुम प्रजाओं से संपन्न होकर उत्तम घास वाले चरगाहों में विचरो, सुखपूर्वक जिनसे जल पिया जा सके ऐसे जलाशयों में से शुद्ध जल को पियो। चोर और घातक तुम्हारा स्वामी ना बने, क्रूर पुरुष का शस्त्र भी तुम्हारे ऊपर ना गिरे। तो अथर्ववेद के 4.21.7 में इसकी वर्णना मिलती है। फिर आगे देखते हैं, गौ हत्या करने वालों के लिए स्पष्ट कहा गया है कि यदि तू हमारी गाय, घोड़े आदि पशुओं की हत्या करेगा तो हम तुझे शीशे की गोली से उड़ा देंगे। ठीक है, तो ये बात भी अथर्ववेद के 1.16.4 में मिलता है। तो शीशे की गोली से उड़ा देंगे। तो अब कुछ लोग ये कहेंगे कि भाई उस समय बंदूक भी होती थी क्या, या फिर गोलियां भी चलती थी? तो <clears throat> कहीं ना कहीं पता तो यही चलता है कि कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी तो थी, थोड़ी बहुत थी, या फिर इस प्रकार के यंत्र रहे होंगे जो गोलियों का प्रयोग करते थे।
ठीक है, अब आगे बात करते हैं। वेदों में गौ हत्या पर मृत्यु दंड का विधान होने के बाद भी मध्यकाल में यज्ञों में पशु बलि प्रचलित होने का कारण राजाओं द्वारा संस्कृत एवं वेद ज्ञान से अनभिज्ञ होना था। दंड देने का कर्तव्य राजाओं का है। जब राजा को ही यह नहीं सिखा मतलब सिखाया गया कि गौ हत्यारे को क्या दंड दे, तो वो कैसे दंड देंगे? तो इसके विपरीत यह बताया गया कि होम में बलि दिया गया जो पशु है वो स्वर्ग को जाता है, तो अगर मानव की बलि दी जाए तो वो तो सीधा मोक्ष की मोक्ष की प्राप्ति कर लेगा। तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये स्कीम सही नहीं है। तो ऐसी जो चीज़ों में, ऐसी भ्रांत धारणाओं में ना जाएं। सत्य यही है कि यज्ञ में किसी भी पशु की बलि का कोई भी विधान वेदों के सत्य उपदेश के अनुकूल नहीं है, सही ट्रांसलेशन के अनुकूल नहीं है, एवं जो कुछ भी मध्यकाल में प्रचलित हुआ है वह वेदों के मनमाने अर्थ करने से हुआ है, जो कि त्यागने योग्य है। एक और भारतीय आचार्य वाम मार्ग के प्रभाव में आकर वेदों को मांस भक्षण का समर्थक घोषित करने पर उतारू थे। दूसरी ओर विदेशी चिंतक अपनी मतांधता के जोश में वेदों के स्वार्थ पूर्ति के लिए, वेदों के मतलब अपनी खुद की स्वार्थ पूर्ति के लिए निंदक अर्थ जो है, निंदा करने वाले अर्थ जो है वो निकाल रहे थे, जिससे कि वेदों के प्रति भारतीय जनमानस में श्रद्धा समाप्त हो जाए और उनका मार्ग जो है वो प्रशस्त हो सके। डिवाइड एंड कंकर। तो धन्य है स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने अपनी दूरदृष्टि से इस षड्यंत्र को न केवल समझा अपितु निराकरण के लिए वेदों का उचित भाष्य, उचित ट्रांसलेशन भी किया। हम सभी को स्वामी जी के इस उपकार का आभारी होना ही चाहिए। बिल्कुल। तो जाति और वर्ण के बारे में अब आगे हम बात करते हैं। जातिवाद सभ्य समाज के माथे पर एक कलंक है, जिसके कारण मानव समाज के मानव के प्रति न केवल असंवेदनशील बन गया है अपितु शत्रु समान व्यवहार करने लग गया है। समस्त मानव जाति ईश्वर की संतान है। यह तथ्य जानने के बाद भी छुआछूत के नाम पर, ऊंच नीच के नाम पर आपस में भेदभाव करना अज्ञानता बोधक ही है और इसके अलावा कुछ नहीं। कुछ लोगों का विचार है कि जातिवाद का मूल कारण वेद और मनुस्मृति है, परंतु वैदिक काल में जातिवाद और प्राचीन भारत में छुआछूत के अस्तित्व से तो विदेशी लेखक भी स्पष्ट रूप से इनकार करते हैं। वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था प्रधान थी, जिसके अनुसार जैसा गुण वैसे उसके कर्म, जैसे उसके कर्म वैसा उसका वर्ण। जातिवाद रूपी <clears throat> विष वृक्ष के कारण हमारे समाज को कितने अभिशाप झेलने पड़े। जातिवाद के कारण आपसी मतभेदों में वृद्धि हुई, सामाजिक एकता और संगठन का नाश हुआ, जिसके कारण विदेशी हमलावरों का आसानी से निशाना हम लोग बन गए। एक संकीर्ण दायरे में हम लोग बन क्या गए, हम लोग अभी भी बने हुए हैं, अभी भी बने हुए हैं और अभी भी जातिवाद में हम लोग फंसे हुए हैं। तो एक संकीर्ण दायरे में वर वधु ना मिलने से बेमेल विवाह आरंभ हुए, जिसका परिणाम दुर्बल एवं गुण रहित संतान के रूप में निकला। आपसी मेल ना होने के कारण विद्या, गुण, संस्कार और व्यवसाय आदि में उन्नति रुक गई।
क्योंकि अगर गुण मिलने चाहिए, देखो अगर गुण अगर सेम ना हो, ठीक है, एक दूसरे की अगर हम रेस्पेक्ट ना करें तो दिस इज नॉट पॉसिबल. तो वर्ण व्यवस्था जो है, जो वैदिक वर्ण व्यवस्था है वो नेचुरल है, इसको कोई कोशिश भी करे तो भी चेंज नहीं कर सकता, ठीक है। हम लोग ये बोल सकते हैं कि भाई मेरे पिताजी क्षत्रिय थे वगैरह वगैरह थे, तो ये थे वो थे, मेरा सरनेम ये है तो मैं क्षत्रिय हूँ वगैरह वगैरह, लेकिन जो नेचुरल है <clears throat> वो तो नेचुरल रहेगा ही, ठीक है। तो जाति का अर्थ है उद्भव के, तो अब जाति और वर्ण में डिफरेंस क्या है, क्या है चलिए देखते हैं। तो जाति का अर्थ है उद्भव के आधार पर जो है, जाति का जो अर्थ है वो उद्भव के आधार पर किया गया वर्गीकरण। न्याय सूत्र के 2.2.71 में लिखा है समान प्रसवात्मिका जाति ही, अर्थात जिनके प्रसव अर्थात जन्म का मूल समान हो अथवा जिनकी उत्पत्ति का प्रकार एक जैसा हो वह एक जाति कहलाते हैं। आकृतिर जाति लिंगाख्यायाः न्याय दर्शन के 2.2.65 अर्थात जिन व्यक्तियों की आकृति इंद्रिय आदि एक समान है उन सब की एक जाति है। हर जाति विशेष के प्राणियों के शारीरिक अंगों में एक समानता पाई जाती है। सृष्टि का नियम है कि कोई भी एक जाति कभी भी दूसरी जाति में परिवर्तित नहीं हो सकती है और ना ही भिन्न भिन्न जातियां आपस में संतान को उत्पन्न कर सकती हैं। तो इसीलिए <clears throat> सभी जातियां ईश्वर निर्मित है, ना कि मानव निर्मित है। तो सभी मानवों की उत्पत्ति, मतलब सीधी सी बात है, जाति मीन्स स्पीसीज, ठीक है। तो सभी मानवों की उत्पत्ति, शारीरिक रचना, संतान उत्पत्ति और आदि एक समान होने के कारण उनकी एक ही जाति है और वो है मानव जाति यानी मनुष्य जाति। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के लिए प्रयुक्त किए गए वर्ण शब्द का अर्थ है जिसका वर्ण किया जाए, वर्ण चूज किया जाए, अर्थात जिसे चुना जाए। वर्ण को चुनने का आधार गुण, कर्म और स्वभाव का होता है। अब आप खुद अपने दिमाग को लगाइए, क्या कोई व्यक्ति अपने हिसाब से अपने गुण, कर्म और स्वभाव को बदल सकता है? तो अगर हाँ तो मुझे कुछ नहीं कहना है, और अगर ना, कोई व्यक्ति अपने गुण, कर्म, स्वभाव को बदल नहीं सकता है अगर आपका कहना है तो, तो भी मुझे कुछ नहीं कहना है, ठीक है। आपकी जैसी सोच है वो आपको मुबारक। तो वर्णाश्रम व्यवस्था पूर्ण रूप से वैदिक है एवं इसका मुख्य प्रयोजन समाज में मनुष्य को परस्पर सहयोगी बनाकर भिन्न भिन्न कामों को परस्पर बांटना, किसी भी कार्य को उसके अनुरूप दक्ष व्यक्ति से करवाना, सभी मनुष्यों को उनकी योग्यता अनुरूप काम पर लगाना एवं उनकी आजीविका यानी उनके प्रोफेशन का प्रबंध करना है। आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं गीता में चातुर्वर्णो मया सृष्ट गुणकर्म विभाग। तो वहां पर वो ऐसा क्यों कहते हैं कि वे चारों वर्ण जो हैं वो उनसे निकले हैं? तो क्या मतलब वो पैदा हुए हैं? ना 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 ना, सोचो, एक चीज़ को आप सोचिए कि आपको एक अच्छी सोसाइटी बनानी है तो आपको क्या क्या चाहिए। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। वीडियो को पॉज करना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको एक अच्छी सोसाइटी बनाने के लिए क्या क्या चाहिए होता है। पॉज कर लिया, फिर चलो मैं बताता हूँ क्या है। पहला चाहिए आपको बुद्धिजीवी, दिमाग वाले बंदे चाहिए आपको। क्या रिसर्च, साइंटिस्ट जितने भी सारे हुए, दिमाग वाले, टीचर्स, प्रोफेसर्स, लेक्चरर्स, रिसर्चर्स जितने भी सारे हुए, तो ये रिसर्च वाले लाइन वाले हो गए। पहले दिमाग वाले, जितने दिमाग वाले काम करने पड़ते हैं, जैसे कि डॉक्टर्स भी हो गए, चलो उनको भी उसी कैटेगरी में ले लो, ठीक है। तो ये कैटेगरी हुई। दूसरा होता है बलजीवी, police, army, traffic police, martial artist, जो भी ट्रेन देते हैं या फिर ट्रेन करते हैं या फिर आर्मी में है, तो वो ये हो गए बलजीवी। तीसरा होता है इकोनॉमी को संभालने वाला, वैश्य, जो इकोनॉमी को संभालते हैं, जितने भी सारे बिजनेसमैन हो गए, एग्रीकल्चरल जितने भी उस डिपार्टमेंट के हो गए, ठीक है, तो ये हो गए वैश्य। शूद्र कौन हुए? जो कॉरपोरेट जॉब्स करते हैं, जो वैश्यों के अंडर में आते हैं, जो नाइन टू फाइव जॉब्स करते हैं, वो होते हैं शूद्र, ठीक है। तो अब आप मुझे बताइए कि क्या ये नेचुरल नहीं है? एक सोसाइटी को करने के लिए तो ये चार चीज़ें तो चाहिए ही चाहिए। तो इसी के बारे में श्री कृष्ण ने बताया है, लेकिन लोगों ने इसका और कोई गलत अर्थ निकाल लिया। हाँ, लोग तो वेदों के गलत ट्रांसलेशन निकाल लेते हैं, तो ये तो कोई बहुत बड़ी बात है नहीं। खैर, आशा करता हूं कि ये जो कॉन्सेप्ट है आपको समझ में आया होगा। चलो आगे बात करते हैं। आरंभ में सभी मनुष्यों का एक ही वर्ण था। लौकिक व्यवहार की सिद्धि के लिए कामों को परस्पर बांट लिया। ये विभाग करने की, ये विभाग करने की जो क्लासिफिकेशन करने की जो प्रक्रिया है पूर्ण रूप से योग्यता पर आधारित थी, प्रोफेशन पर आधारित थी। जैसे कि डॉक्टर का बच्चा पैदा होते ही स्टेथोस्कोप नहीं पकड़ लेता, उसको नीट का एग्जाम देना पड़ता है, एमबीबीएस करना पड़ता है, उसके बाद पीजी वगैरह वगैरह पीएचडी करनी पड़ती है, उसके बाद वो डॉक्टर बनता है। तो उसी प्रकार से योग्यता के आधार पर आधारित थी। कालांतर में वर्ण के स्थान पर जाति शब्द रूढ़ हो गया। जैसे बॉलीवुड में नेपोटिज्म, तो वर्ण के स्थान पर जाति का रूढ़ हो गया। मनुष्यों ने अपने वर्ण अर्थात योग्यता के स्थान पर अपनी अपनी भिन्न भिन्न जातियां निर्धारित कर ली। गुण, कर्म और स्वभाव के स्थान पर जन्म के आधार पर अलग अलग जातियों में मनुष्यों, जो मनुष्य हैं, ना केवल विभाजित हो गया अपितु एक दूसरे से भेदभाव भी करने लगा। वैदिक वर्णाश्रम व्यवस्था का स्थान जो है छद्म एवं मिथ्या जातिवाद ने ले लिया। तो बस एक जगह पर मिसअंडरस्टैंडिंग पूरी की पूरी परंपरा को बर्बाद कर सकता है, वैदिक वर्ण व्यवस्था को बर्बाद कर सकता है, जो कि किया। लेकिन किया तो किया, लेकिन एक चीज आप समझिए, ये तो बिल्कुल नेचुरल है, ये तो सारे देश अपनाते हैं जो चातुर्वर्णो मया सृष्ट गुण कर्म विभाग।
है ना। ये तो सारे देश अपनाते हैं, ये तो अपनाना ही पड़ेगा, नहीं तो सोसाइटी खत्म। चार चीजें तो हमको चाहिए ही चाहिए एक अच्छी सोसाइटी को बनाने के लिए। तो अब दूसरी शंका है कि मनुष्यों को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एवं शूद्र में विभाजित करने से क्या प्रयोजन सिद्ध हुआ? तो प्रत्येक मनुष्य दूसरों, दूसरों पर जीवन निर्वाह करने के लिए निर्भर है। कोई भी व्यक्ति परस्पर सहयोग एवं सहायता के बिना मनुष्योचित मनुष्योचित जीवन व्यतीत कर सकता है। आ, वैसे सॉरी, थोड़ा सा मैं ये हो गया। तो प्रत्येक मनुष्य दूसरों पर जीवन निर्वाह करने के लिए निर्भर है। कोई भी व्यक्ति परस्पर सहयोग एवं सहायता के बिना ना ही मनुष्योचित मनुष्य उचित कर्म कर्म कर सकता है, ना ही वो जीवन व्यतीत कर सकता है और ना ही वो अपने लाइफ में डेवलप कर सकता है। तो अतः इसके लिए आवश्यक था कि व्यक्ति जीवन यापन के लिए महत्वपूर्ण सभी कर्मों का विभाजन कर ले, जो जो काम होते हैं अपनी सोसाइटी को स्ट्रांग करने के लिए उसको क्लासिफाई कर ले और उस उस कार्य में महारत हासिल कर ले। जो जो शिक्षा अनिवार्य है उस उस शिक्षा को वो ग्रहण करे। सभी जानते हैं कि अशिक्षित एवं अप्रशिक्षित व्यक्ति से हर प्रकार से शिक्षित एवं अशिक्षित एवं प्रशिक्षित व्यक्ति उस कार्य को भली प्रकार से कर सकते हैं। अनस्किल्ड मैन से स्किल्ड मैन बेटर होता है। तो समाज निर्माण का यह भी जो है मूल सिद्धांत है कि समाज में कोई भी व्यक्ति बेकार ना रहे एवं हर व्यक्ति को आजीविका का साधन मिले। तो आपको आप समझ ही गए होंगे तो ये भारत विश्वगुरु क्यों था। विद्वान लोग भली प्रकार से, वैसे जिन लोगों जिन लोगों ने भारत मेरे पिछले वाले वीडियो को जो है जिन लोगों ने नहीं देखा है वो लोग ज़रूर देखें, उनको और ज़्यादा क्लैरिफिकेशन मिलेगी। तो विद्वान लोग भली प्रकार से जानते हैं कि जिस प्रकार से शरीर का कोई एक अंग प्रयोग में ना लाने से बाकी अंगों को भली प्रकार से कार्य करने में व्यवधान डालता है, उसी प्रकार समाज का कोई भी व्यक्ति बेकार होने से संपूर्ण समाज की हानि होती है। सब भली प्रकार से जानते हैं कि भिखारी, चोर, डाकू, लुटमार आदि करने वाले समाज पर किस प्रकार के बोझ हैं। आजकल टेररिस्ट, चोर, जो डाकू, ये सब चीज़ें, ये सब जो चीज़ें हैं, मतलब जितने लोग हैं वो किस प्रकार से समाज के लिए बोझ हैं और इनको निकाल कर फेंकना चाहिए, और इस चीज़ पर सारे देश, दुनिया के सारे देश लगे हुए हैं। इसीलिए वेदों में समाज को व्यवस्थित करने का आदेश दिया गया है। तो यजुर्वेद, अब बेकारी समस्या बढ़ेगी तभी तो इस टाइप की चीज़ें होंगी ना। तो अगर इन चार सेक्शन में अगर हम डिवाइड कर देते हैं तो किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम नहीं होती है। तो यजुर्वेद के फिर 30.5 में आते हैं, ब्राह्मण के लिए ब्रह्म ज्ञान, क्षत्रिय के लिए रक्षण, वैश्य के लिए पालन पोषण और शूद्र के लिए सेवा कर्तव्य उपयुक्त है। चोर के लिए अंधकार और नरक के लिए वीरघातक, नपुंसक के लिए पाप, खरीद के लिए पुरुषार्थी, काम के लिए व्यभिचारी, अच्छी बोलने की व्यभिचारी अच्छी बोलने की शक्ति के लिए प्रमाण देने वाला उपयुक्त होता है। अब थर्ड डाउट आता है कि आर्य और दास, दस्यु में क्या जो है डिफरेंस है। तो वेदों में आचार भेद के आधार पर, आचार यानी व्यवहार के भेद के आधार पर दो विभाग किए गए हैं, आर्य एवं दस्यु। तो ये कोई रेस नहीं है, ये कोई वंश नहीं है, ये एक गुण कर्म स्वभाव के अनुसार एक टैग है, एक नेम टैग है। तो एक नेम टैग आपको बचपन से तो मिलता नहीं है, ठीक है, तो आपके गुण कर्म स्वभाव के अनुसार ही आपको नाम मिलता है। तो आप जैसे हो उसी के हिसाब से आप वो हो। तो ब्राह्मण आदि वर्ण कर्म भेद के आधार पर निर्धारित है। स्वामी दयानंद के अनुसार ब्राह्मण से लेकर शूद्र तक चार वर्ण हैं और चारों आर्य हैं। मनुस्मृति के 10.63 के अनुसार चारों वर्णों का धर्म एक ही है, वो है हिंसा ना करना, सत्य बोलना, चोरी ना करना, पवित्र रहना एवं इंद्रिय निग्रह करना। आर्य शब्द कोई जातिवाचक शब्द नहीं है, अपितु गुणवाचक शब्द है। आर्य शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठ अथवा बलवान, ईश्वर का पुत्र, ईश्वर के ऐश्वर्य का स्वामी, उत्तम गुणयुक्त सद्गुण परिपूर्ण आदि। आर्य शब्द का प्रयोग वेदों में निम्नलिखित विशेषणों के लिए हुआ है, मतलब किस किस जगह पर हुआ है, चलिए रेफरेंसेस देखते हैं। श्रेष्ठ व्यक्ति के लिए ऋग्वेद के 1.103.3, ऋग्वेद के फिर से 1.130.8 और 10.49.3। फिर इंद्र का जो विशेषण है वहां पर भी आर्य है, सोम का विशेषण में भी आर्य है, ज्योति का विशेषण में भी आर्य है, व्रत का विशेषण में भी आर्य है, प्रजा का विशेषण में भी उनको आर्य बताया गया है। ठीक है, तो श्रेष्ठ व्यक्तियों को आर्य कहा जाता है, इससे पता चलता है। दास शब्द का अर्थ अनार्य, अज्ञानी, अकर्मा, मानवीय व्यवहार शून्य यानी ह्यूमैनिटी लेस, भृत्य, बल रहित शत्रु के लिए हुआ है, ना कि किसी विशेष जाति के लोगों के लिए हुआ है। जैसे दास शब्द का अर्थ मेघ, ठीक है, जैसे ऋग्वेद के इस इस रेफरेंस पर मिलता है, वो चेक कर सकते हैं जिन जिन लोगों को चेक करना है, या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो अनार्य किन किन जगह पर है, वो ऋग्वेद के दसवें मंडल के बाईसवें सूक्त के आठवें मंत्रों पर मिलता है। अज्ञानी, अकर्मा, मानवीय व्यवहार शून्य, वो मिलता है ऋग्वेद के 10.22.8 में, मैंने अभी बताया। बल रहित शत्रु 10.83.1 इस जगह के लिए हुआ है। तो दस्यु शब्द का अर्थ उत्तम कर्महीन व्यक्ति, अज्ञानी, अव्रती, मेघ आदि के लिए हुआ है, ना कि किसी विशेष जाति अथवा स्थान के लोगों के लिए। तो इन प्रमाणों से सिद्ध होता है कि आर्य और दस्यु शब्द गुणवाचक हैं, जातिवाचक नहीं है। इन मंत्रों में आर्य और दस्यु दास शब्दों के लिए विशेषणों से पता चलता है कि अपने गुण, कर्म और स्वभाव के कारण ही मनुष्य आर्य और दस्यु के नाम से पुकारे जाते हैं। अतः उत्तम स्वभाव वाले शांतिप्रिय परोपकारी गुणों को अपनाने वाले आर्य तथा अनाचारी और अपराधी प्रवृत्ति वाले दस्यु होते हैं।
फिर चौथा डाउट आता है कि वेदों में शूद्र के अधिकारी के विषय में क्या-क्या कहा गया है। तो स्वामी दयानंद ने वेदों का अनुशीलन, उसका प्रॉपर एनालिसिस करते हुए पाया है कि वेद सभी मनुष्यों और सभी वर्गों के लिए वेद पढ़ने के अधिकार का समर्थन करते हैं। फिर आगे बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। स्वामी जी के काल में शूद्रों को वेद अध्ययन का निषेध था। उसके विपरीत वेदों में स्पष्ट रूप से पाया गया है कि शूद्रों को वेद अध्ययन का अधिकार स्वयं वेद ही देते हैं। वेदों में शूद्र शब्द लगभग 20 बार आया है, कहीं भी उसका अपमानजनक अर्थों में प्रयोग नहीं हुआ है और वेदों में किसी भी स्थान पर शूद्र के जन्म से अछूत होने, उन्हें वेदाध्ययन, वेदों का अध्ययन करने से वंचित रखने, अन्य वर्णों से उनका दर्जा कम होने या उन्हें यज्ञादि से अलग रखने का उल्लेख कहीं पर नहीं मिलता है। उसके बाद, हे मनुष्यों, जैसे मैं परमात्मा सबका कल्याण करने वाली ऋग्वेद आदि रूप वाणी का सब जनों के लिए उपदेश कर रहा हूं, जैसे मैं इस वाणी का ब्राह्मण और क्षत्रियों के लिए उपदेश कर रहा हूं, शूद्रों और वैश्यों के लिए जैसे मैं इसका उपदेश कर रहा हूं, और जिन्हें तुम अपना आत्मीय समझते हो उन सबके लिए इसका उपदेश कर रहा हूं, और जिसे अर्ण अर्थात पराया समझते हो उसके लिए भी मैं ये उपदेश कर रहा हूं। वैसे ही तुम भी आगे आगे <clears throat> वैसे ही तुम आगे आगे सब लोगों के लिए इस वाणी के उपदेश का क्रम चलाते रहो। ये बात कहां पर लिखी है? यजुर्वेद के 26.2 में। रेफरेंस भी दे दिया, स्क्रीनशॉट ले लेना, चेक कर लेना, ठीक है। फिर अथर्ववेद के 19.62.1 में ये बात मिलता है कि प्रियं मा कृणु देवेषु प्रियं राजसु मा कृणु प्रियं सर्वस्य पश्यत उत शूद्र उतार्ये उत आर्ये। हे अग्नि, तुम मुझे देवों का प्रिय बनाओ, मुझे राजाओं का भी प्रिय करो। हे अग्नि, आप अग्नि मतलब यहां पर ईश्वर को बताया गया है, ना कि अग्नि को। आ, तो हे अग्नि, तुम मुझे देवों का प्रिय बनाओ, मुझे राजाओं का प्रिय बनाओ। मैं सभी देखने वालों का, शूद्रों का, आर्यों का प्रिय बनूं, अर्थात सबका प्रिय बनूं। अथर्ववेद उन्नीस बत्तीस आठ। हे शत्रु विदारक परमेश्वर, शत्रुओं का संहार करने वाले परमेश्वर, मुझको ब्राह्मण और क्षत्रिय के लिए, वैश्य के लिए, शूद्र के लिए और जिसके लिए हम चाह सकते हैं और प्रत्येक विविध प्रकार देखने वाले पुरुष के लिए प्रिय करें। इस प्रकार वेद की शिक्षा में शूद्रों के प्रति सदा ही प्रेम प्रीति का व्यवहार करने और उन्हें अपना ही अंग समझने की बात यहां पर कही गई है। अब पांचवा डाउट आता है, वेदों के शत्रु विशेष रूप से पुरुष सूक्त को जातिवाद की उत्पत्ति का मूल मानते हैं। तो पुरुष सूक्त के जो पुरुष सूक्त जो है वो तेरह मंत्रों का सूक्त है, जो चारों वेदों में मामूली अंतर में मिलता है। पुरुष सूक्त में जातिवाद के नहीं अपितु वर्ण व्यवस्था के आधार भूत मंत्र हैं, जिसमें ब्राह्मणोस्य मुखमासित ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्रों को शरीर के मुख, भुजा, मध्य भाग और पैरों से उपमा यानी कंपेयर किया गया है। तो वो जो मंत्र है वो एक्चुअली मेटाफरिकली बताया गया है, ना कि ऐसे डायरेक्ट बताया गया है कि भाई ब्राह्मण इधर से निकले हैं या फिर शूद्र या फिर कोई है वो इधर से निकला है, ब्रह्मा जी के मुख से निकला है, या फिर पुरुष जो परमात्मा है उनसे निकला है। इस उपमा से यह सिद्ध होता है कि जिस प्रकार शरीर के यह चारों अंग मिलकर एक शरीर बनते हैं, उसी प्रकार ब्राह्मण आदि चारों वर्ण मिलकर, ब्राह्मण आदि यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये चारों वर्ण मिलकर एक सोसाइटी, एक समाज बनाते हैं। जिस प्रकार शरीर के ये चारों अंग एक दूसरे के सुख दुख में अपना सुख दुख अनुभव करते हैं, उसी प्रकार समाज के ब्राह्मण आदि चारों वर्णों के लोगों को एक दूसरे के सुख दुख को अपना सुख दुख समझना चाहिए। यदि पैर में कांटा लग जाए तो मुख से दर्द की ध्वनि ही निकलती है और हाथ सहायता के लिए ही पहुंचते हैं। उसी प्रकार समाज में जब शूद्रों को कोई कठिनाई पहुंचती है तो ब्राह्मण भी और क्षत्रिय भी उसकी सहायता के लिए आगे आएं। सब वर्णों में परस्पर पूर्ण सहानुभूति, सहयोग और प्रेम प्रीति का बर्ताव होना चाहिए। इस सूक्त में शूद्र के प्रति कहीं भी भेदभाव की बात नहीं की गई है। तो जो लोग प्रोपेगेंडा फैलाते हैं वो मेरी stream को आंख, नाक, कान और जितने भी छेद हैं वो सब खोल के देखें, ठीक है। तो कुछ अज्ञानी लोगों ने पुरुष सूक्त का मनमाना अर्थ यह किया है कि ब्राह्मण क्योंकि सिर है इसीलिए सबसे ऊंचे हैं अर्थात श्रेष्ठ हैं, एवं शूद्र क्योंकि पैर हैं इसीलिए सबसे नीचे अर्थात निकृष्ट हैं। तो ये गलत अर्थ है। पुरुष सूक्त में कर्म के आधार पर समाज का विभाजन है, ना कि जन्म के आधार पर। इस सूक्त का एक और अर्थ इस प्रकार है कि जब कोई व्यक्ति समाज में ज्ञान के संदेश को प्रचार प्रसार करने में योगदान दे रहा है तो वह ब्राह्मण अर्थात समाज का शीश है, सर है वो। जो व्यक्ति समाज की रक्षा अथवा नेतृत्व करे तो वह क्षत्रिय अथवा समाज की भुजा है। यदि कोई व्यक्ति देश को व्यापार, धन आदि से समृद्ध करे तो वह वैश्य अर्थात समाज की जंघा है। और यदि कोई व्यक्ति विद्या से रहित है अर्थात शूद्र है तो वह इन तीनों वर्णों को अपने अपने कार्य करने में सहायता करे, अर्थात इन तीनों की नींव बने, मजबूत आधार बने। <clears throat> तो क्या वेदों में शूद्र को नीचा माना गया है? वेदों में शूद्र को अत्यंत परिश्रमी कहा गया है। यजुर्वेद में आता है तपसे शूद्रम, अर्थात श्रम अर्थात मेहनत से अन्न आदि को उत्पन्न करने वाला तथा शिल्प आदि कठिन कार्य आदि को अनुष्ठान करने वाला शूद्र है।
तप शब्द का प्रयोग अनंत सामर्थ्य से जगत के सभी पदार्थों की रचना करने वाले ईश्वर के लिए वेद मंत्र में हुआ है। वेदों में वर्णात्मक दृष्टि से शूद्र और ब्राह्मण में कोई भेद नहीं है। यजुर्वेद के 30.22 में आता है कि मनुष्यों में निंदित, व्यभिचारी, जुआरी, नपुंसक जिनमें शूद्र, श्रमजीवी, कारीगर, ब्राह्मण, अध्यापक और शिक्षक नहीं है, उनको दूर बसाओ। मतलब जो लोग शूद्र नहीं है, ब्राह्मण नहीं है, या फिर इन चारों वर्णों में से कोई नहीं है, उनको उनको दूर भगाओ, उनकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि वो लोग तो बेकार है, ना शूद्र है, ना ब्राह्मण है, ना क्षत्रिय है, ठीक है। तो जाति की बात मैं यहाँ पर नहीं कर रहा हूं, मैं यहाँ पे वर्ण की बात कर रहा हूं, प्रोफेशन। और जो राजा के संबंधी हितकारी हैं उन्हें समीप बसाया जाए। इस मंत्र में व्यवहार सिद्धि से ब्राह्मण, मतलब इस मंत्र का जो रियल मीनिंग है वो ये बताता है कि ब्राह्मण और शूद्र में कोई डिफरेंस नहीं है। तो ब्राह्मण विद्या से राज्य की सेवा करता है, शूद्र जो है वो लेबर से, अपनी मेहनत से, अपने फिजिकल, फिजिकल वर्क हो या फिर किसी भी प्रकार का वर्क हो या फिर नाइन टू फाइव जॉब हो, तो उस प्रकार से वो राज्य की सेवा करता है। दोनों को समीप बसने का अर्थ यही बताता है कि शूद्र अछूत शब्द का पर्यायवाची नहीं है। छूने से ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, है ना, छुआछूत, ये सब फालतू चीजें जो है वो उसका पर्यायवाची नहीं है एवं ना ही नीचे होने का बोधक है। ऋग्वेद के 5.60.5 में आता है कि मनुष्यों में ना कोई बड़ा है और ना कोई छोटा है, सभी आपस में एक महान बराबर के भाई हैं, सभी मिलकर लौकिक और पारलौकिक सुख एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति करें। मनुस्मृति 10.63 में लिखा है कि हिंसा ना करना, सच बोलना, दूसरों का धन अन्याय से ना हरना, पवित्र रहना, इंद्रियों का निग्रह करना चारों वर्णों का समान धर्म है। यहां पर स्पष्ट रूप से चारों वर्णों के आचार धर्म को एक माना गया है। ऐसा क्यों? अगर सबके आचार अलग-अलग हैं तो आचार तो अलग होने चाहिए, नहीं, लेकिन यहाँ पर एक करने की बात की गई है, अन्याय से ना रहना, अन्याय से <clears throat> ना हारना, पवित्र रहना, इंद्रियों का निग्रह करना, इंद्रियों को कंट्रोल में रखना, और ये सब चीजें जो है वो चारों वर्णों का काम है। यहाँ पर स्पष्ट रूप से चारों वर्णों के आचार धर्म को एक माना गया है। वर्ण भेद से धार्मिक होने का कोई भेद नहीं है। तो ब्राह्मणी के गर्भ, गर्भ से उत्पन्न होने से, संस्कार से, वेद श्रवण से अथवा ब्राह्मण पिता की संतान होने भर से कोई ब्राह्मण नहीं बन जाता, अपितु सदाचार, सही आचरण से ही मनुष्य ब्राह्मण बनता है। कोई भी मनुष्य कुल और जाति के कारण ब्राह्मण नहीं हो सकता। यदि चांडाल भी सदाचारी है तो ब्राह्मण है। तो ये बात महाभारत के अनुशासन पर्व के अध्याय 226 में ये बात बताई गई है। तो कोई पैदा होने से, संस्कार से या फिर वेद पढ़ लिया उससे वो ब्राह्मण नहीं हो जाता, वो अपने आचरण से होता है, अपने सही आचरण से ही वो ब्राह्मण बनता है। सिर्फ पढ़ लेने से कुछ नहीं हो जाता, उसको इंप्लीमेंट भी करना पड़ता है, तभी तो वो ब्राह्मण है। तो कुल और जाति से कोई ब्राह्मण नहीं हो सकता। ये बात महाभारत के अनुशासन पर्व के अध्याय 226 में बताया गया है। फिर बात करते हैं, जो ब्राह्मण दुष्ट कर्म करता है वो दंभी, पापी और अज्ञानी है, उसे शूद्र समझना चाहिए, और जो शूद्र सत्य और धर्म में स्थित है उसे ब्राह्मण समझना चाहिए। ये बात महाभारत के वर्ण पर्व के अध्याय के 216 और 216 मतलब अध्याय 216 के श्लोक नंबर 14 में है शायद, ठीक है। तो अब आगे बात करते हैं भविष्य पुराण के अध्याय 44 श्लोक नंबर 33। शूद्र यानी शूद्र यदि ज्ञान संपन्न हो तो वह ब्राह्मण से भी श्रेष्ठ है, और आचार भ्रष्ट ब्राह्मण जो है वो शूद्र से भी नीच है। तो शूद्रों के पठन पाठन के विषय में लिखा है। अब, अब यहां पर एक डाउट और भी आ सकता है आप लोगों के कि यार आ, शूद्र से भी नीच है तो इसका मतलब तो यह है कि भाई शूद्र जो कहीं ना कहीं नीच तो हुआ। तो भाई ऐसा नहीं है। देखो एक इन, अब आप मुझे बताओ, एक नाइन टू फाइव जॉब जो करने वाला व्यक्ति जो है वो ज्यादा इंटेलिजेंट है या फिर एक साइंटिस्ट या फिर कोई रिसर्च करने वाला या फिर कोई प्रोफेसर? आप खुद सोचो, ठीक है। तो डिफरेंस क्या है? तो क्या इसका मतलब यह है कि जो नाइन टू फाइव जॉब करने वाला नीच है, मूर्ख है, गधा है क्या? ना ना, लेकिन उनके सामने ऑब्वियसली कम नॉलेज है, वेरी सिंपल, ठीक है। तो शूद्रों के पठन पाठन के विषय में लिखा है कि दुष्ट कर्म ना करने वाले का उपनयन अर्थात विद्या उपनयन जो संस्कार होता है, उपनयन संस्कार, तो उपनयन संस्कार अर्थात विद्या ग्रहण करना चाहिए। शूद्रों के पठन पाठन के विषय में यह बात बताया गया कि दुष्ट कर्म ना करने वाले का उपनयन करना चाहिए। गृह सूत्रकांड दो, हरिहर भाष्य कूर्म पुराण अध्याय 19 में शूद्र के वेदों का विद्वान बनने का वर्णन मिलता है। अब सातवां डाउट, स्वामी दयानंद का वर्ण व्यवस्था एवं शूद्र शब्द पर क्या दृष्टिकोण है? स्वामी दयानंद जी के अनुसार जो मनुष्य विद्या पढ़ने का सामर्थ्य तो नहीं रखते और वे धर्माचरण करना चाहते हो तो विद्वानों के संग और अपनी आत्मा की पवित्रता से धर्मात्मा अवश्य हो सकते हैं। सीधी सी बात है, अगर कोई नाइन टू फाइव जॉब करता है उसको ये वेद पढ़ना या फिर पुराण पढ़ना, उसको उसके पास टाइम नहीं है ना, सीधी सी बात है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वेद नहीं पढ़ सकता, मैं ये कह रहा हूं कि टाइम नहीं है। टाइम कहाँ है? वो अपना काम करे या फिर वेद पढ़े। तो इसीलिए डिपार्टमेंट किसी और को दिया गया है, ठीक है। जैसे कि प्रोफेशन, अब अब कोई एक ही व्यक्ति डॉक्टर इंजीनियर तो नहीं बन सकता एक ही बार में कि भाई मुझे तो अपनी देश की सेवा करनी तो ये भी करूं ये भी करूं, दोनों से पैसा छापूं, पॉसिबल नहीं है।
और कोई डॉक्टर बने तो वो इंजीनियर बनने की कोशिश क्यों करेगा, या फिर कोई इंजीनियर है तो वो डॉक्टर बनने की कोशिश क्यों करेगा, या फिर कोई नाइन टू फाइव जॉब कर रहा है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में तो वो वो तो वो कोई कुछ और बनने की कोशिश क्यों करेगा। हाँ, अगर कुछ और बनने की कोशिश करेगा तो वो पहला वाला पार्ट उसको छोड़ना पड़ेगा, सीधी सी बात है। तो उनका ये कहना है कि जो मनुष्य विद्या पढ़ने का सामर्थ्य तो नहीं रखते और वे धर्माचरण करना चाहते हो तो वो विद्वानों के संग और अपनी आत्मा की पवित्रता से धर्मात्मा अवश्य हो सकते हैं। सब मनुष्यों को विद्वान होना तो संभव नहीं है, परंतु धार्मिक होने का संभव सभी के लिए है। जरूरी नहीं कि हर कोई इंटेलिजेंट हो, लेकिन कुछ लोग तो होने चाहिए, लेकिन धार्मिक सबको होना चाहिए। स्वामी जी आर्यों के चार वर्ण मानते हैं, अतः शूद्र भी जो हैं वो आर्य हैं। तो, तो स्वामी जी आर्यों के चार वर्ण मानते हैं, अतः शूद्र भी आर्य हैं। स्वामी दयानंद के अनुसार गुण, कर्म और स्वभाव के अनुसार मनुष्य की कर्म व्यवस्था होनी चाहिए। अब क्वेश्चन आता है कि जिसके माता-पिता अन्य वर्ण के हो उनकी संतान का भी ब्राह्मण हो सकता है क्या? जाबाल, तो इसका आंसर यह है कि जाबाल ऋषि अज्ञात कुल से महाभारत में विश्वामित्र क्षत्रिय वर्ण से और मातंग चांडाल कुल से ब्राह्मण हो गए थे। अब भी जो उत्तम विद्या स्वभाव वाला है वही ब्राह्मण होने के योग्य है और मूर्ख शूद्र होने के योग्य है। अब मूर्ख यानी अब हम ये मत समझना कि वो तो ब्राह्मणों के सामने ही मूर्ख है, मतलब आ, कम इंटेलिजेंट है। यहां पर यह बात कहा गया है। अब ये मत समझ लेना कि जो शूद्र है वो किसी काम का नहीं, ऐसा नहीं है। जरूरी नहीं कि हर कोई इंटेलिजेंट ही बने, है ना। तो इंटेलिजेंट के मुकाबले क्या होता है, वो थोड़ा सा कम इंटेलिजेंट है, तो इसी को उसी दृष्टि से मूर्ख कहा गया है, ना कि किसी की बेइज्जती करने के लिए अरे तू तो मूर्ख है <laughs> ऐसा नहीं है, ठीक है। ब्राह्मण का शरीर रज वीर्य से नहीं होता है। स्वाध्याय, जप, नाना विधि होम के अनुष्ठान, संपूर्ण वेदों को पढ़ने पढ़ाने, इष्टि आदि यज्ञों के करने, मतलब इष्ट आदि यज्ञों के करने, धर्म से संतान उत्पत्ति, मंत्र, महायज्ञ, अग्निहोत्र आदि यज्ञ विद्वानों के संग सत्कार, सत्य भाषण, परोपकार आदि सत्कर्म, दुष्टाचार छोड़ श्रेष्ठ आचरण में वर्तने से ही ब्राह्मण का शरीर किया जाता है। रज वीर्य से वर्ण व्यवस्था मानने वाले सोचें कि जिसका पिता श्रेष्ठ और उसका पुत्र दुष्ट, और जिसका पुत्र श्रेष्ठ उस, उसका पिता दुष्ट, और कहीं-कहीं दोनों श्रेष्ठ और दोनों दुष्ट देखने में आते हैं। जो लोग गुण कर्म स्वभाव से वर्ण व्यवस्था ना मानकर रज वीर्य से वर्ण व्यवस्था मानते हैं, उनसे पूछना चाहिए कि जो कोई अपने वर्ण को छोड़कर नीच अत्यंज अथवा <coughs> कुष्ठयन मुसलमान हो गया है, उसको भी ब्राह्मण क्यों नहीं मानते, है ना।
इस पर भी यही कहेंगे कि उसने ब्राह्मण के कर्म छोड़ दिए, इसीलिए वह ब्राह्मण नहीं है। इससे यह भी सिद्ध होता है कि जो ब्राह्मण आदि उत्तम करते हैं वही ब्राह्मण, और जो नीच भी उत्तम वर्ण के गुण कर्म स्वभाव वाला हो तो उसको भी उत्तम वर्ण में, और जो उत्तम वर्णस्थ हो लेकिन नीच काम करे तो उसको नीच वर्ण में गिनना अवश्य चाहिए। यही हम, यही बात जो है हमारे शास्त्र कहते हैं, और इसके प्रूफ के ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, उसके लिए भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो अब एक और डाउट आता है कि अगर ब्राह्मण का पुत्र गुण कर्म स्वभाव से रहित हो तो क्या वह शूद्र कहलाएगा, और अगर शूद्र गुण कर्म स्वभाव से गुणवान हो तो क्या वह ब्राह्मण कहलाएगा? तो वैदिक वर्ण व्यवस्था के अनुसार ब्राह्मण का पुत्र विद्या प्राप्ति में असफल रहने पर शूद्र कहलाएगा। वैसे ही शूद्र का पुत्र भी विद्या प्राप्ति के उपरांत अपने ब्राह्मण, क्षत्रिय या वैश्य वर्ण को प्राप्त कर सकता है। यह संपूर्ण व्यवस्था विशुद्ध रूप से गुणवत्ता पर आधारित है। जिस प्रकार शिक्षा पूरी करने के बाद आज उपाधियां दी जाती है, उसी प्रकार वैदिक व्यवस्था में यज्ञोपवीत दिया जाता है, दिया जाता था। अब तो सिर्फ ब्राह्मण लोग ही जो है, आ, मतलब जाति से ब्राह्मण, जो जाति वाला कॉन्सेप्ट तो आ, आ गया है अभी, जन्म से जाति, तो वही लोग यज्ञोपवीत को धारण करते हैं, उसको जनेऊ कुछ लोग कहते हैं, ठीक है। तो <clears throat> प्रत्येक वर्ण के लिए निर्धारित कर्तव्य कर्म का पालन और निर्वहन ना करने पर यज्ञोपवीत वापस लेने का भी प्रावधान था। तो जैसे कि कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेते हो तो उसके लिए आपको आ, एक एडमिशन फॉर्म होता है, तो अगर आप उसको फाड़ देते हो सबके सामने, तो मतलब एडमिशन फॉर्म तो नहीं कहूँगा, एक सर्टिफिकेट की तरह ही कहूँगा, एग्जैक्ट सर्टिफिकेट नहीं है, लेकिन फिर भी एक सिंबल था कि आप यहाँ पे स्टडी कर रहे हो या फिर आप इस गुण को धारण कर रहे हो। अगर आप इस चीज़ को फॉलो नहीं कर रहे हो तो वो निकाल दिया जाएगा आपसे, छीन लिया जाएगा। तो वैदिक इतिहास में वर्ण परिवर्तन के अनेक प्रमाण उपस्थित है, जैसे ऐतरीय ऋषि दास अथवा अपरा जो वो अथवा अपराधी के पुत्र थे, ऐतरीय ऋषि दास अथवा अपराधी के पुत्र थे, परंतु अपने गुणों से उच्च कोटि के ब्राह्मण बने और उन्होंने ऐतरीय ब्राह्मण और ऐतरीय उपनिषद की रचना की थी। ऋग्वेद को समझने के लिए ऐतरीय ब्राह्मण अतिशय आवश्यक माना जाता है। एलुष ऋषि दासी के पुत्र थे, जुआरी और दीनहीन चरित्र भी थे, परंतु बाद में उन्होंने अध्ययन किया और ऋग्वेद पर अनुसंधान करके अनेक आविष्कार किए। ऋषियों ने इन्हें आमंत्रित करके आचार्य पद पर आसीन किया था। ये बात ऐतरीय ब्राह्मण के दो उन्नीस में मिलता है, चेक कर लेना। सत्यकाम जावाल गणिका वैश्या के पुत्र थे, वेश्या वेश्या प्रोस्टिट्यूट के पुत्र थे, परंतु वे ब्राह्मणत्व को प्राप्त हुए। छांदोग्य उपनिषद में इसका वर्णन मिलता है, छांदोग्य उपनिषद के 4.4.4। उसके बाद विष्णु पुराण के बारे में आता है कि पृषदस्तु मनुपुत्रो गुरुगोवध्या शूद्रत्वमगमत। मनु का पृषद नामक पुत्र गुरु की गौ का वध करने के कारण अधम या नीच हो गया।
ठीक है, मनु का पृषद नामक पुत्र गुरु की गौ, गुरु की गौ का वध करने के कारण, गुरु के जो गौ, जो गौ माता है उनको मारने के कारण, वो जान से मारने के कारण वो अधम या नीच हो गया। ठीक है, मनोहो पुत्रो करुषः करुषात् करुषाः क्षत्रिया महाबलः पराक्रमा बभूवुः। मनु का पुत्र जो है वो करुष था, करुष से करुष नामक महाबली और पराक्रमी क्षत्रियगण उत्पन्न हुए। ठीक है, तो उपरोक्त श्लोक से ज्ञात होता है कि मनु जी के एक पुत्र शूद्र और दूसरे क्षत्रिय थे। <clears throat> तो अब आगे आते हैं, दिष्ट का पुत्र नाभाग वैश्य हो गया था, उससे वलंधन नामक का पुत्र हुआ। इसी अध्याय, जो ये विष्णु पुराण का अध्याय है, इसी अध्याय के आगे के श्लोक से ज्ञात होता है कि वैश्य नाभाग के पुत्र आगे चलकर क्षत्रिय हुए और उन्हीं के एक वंशज जिनका नाम सोमदत्त था, उन्होंने सौ अश्वमेध यज्ञ किए थे। अब विष्णु पुराण के 4.8 में चेक करो। गृत्समद का पुत्र शौनक चातुर्वर्ण का प्रवर्तक ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र का हुआ। ऋषि पुलस्त्य का पौत्र रावण अपने कर्मों से राक्षस बना था। विश्वामित्र स्वयं क्षत्रिय थे, परंतु बाद में उन्होंने ब्राह्मणत्व को प्राप्त किया था। विदुर दासी के पुत्र थे, तथापि वे ब्राह्मण हुए और उन्होंने हस्तिनापुर साम्राज्य का मंत्री पद सुशोभित किया था। इन उदाहरणों से यही सिद्ध होता है कि वैदिक वर्ण व्यवस्था में वर्ण परि-, वर्ण परिवर्तन का प्रावधान था, प्रोफेशन की तरह था, एवं जन्म से किसी का भी वर्ण निर्धारित नहीं होता था। मनुस्मृति के 10.65 में भी वर्ण परिवर्तन का स्पष्ट आदेश है। शूद्र ब्राह्मण और ब्राह्मण शूद्र हो जाता है। इसी प्रकार से क्षत्रियों और वैश्यों की संतानों के वर्ण भी बदल जाते हैं, अथवा चारों वर्णों के व्यक्ति अपने अपने कार्यों को बदलकर अपने अपने वर्ण बदल सकते हैं, ऐसा मनुस्मृति में कहा गया है। अब नाइन्थ डाउट जो है वो आता है कि जाति भेद की उत्पत्ति कैसे हुई और जाति भेद से क्या-क्या हानियाँ हुई। जान तो गए कि भाई हमारे सनातन धर्म में ऐसा कुछ तो है नहीं, लेकिन जाति भेद की उत्पत्ति हुई कैसे और जाति भेद से क्या-क्या हानियाँ हुई। जाति भेद की उत्पत्ति के मुख्य कारण कुछ अनार्य जातियों में उन्नत जाति कहलाने की इच्छा, कुछ समाज सुधारकों द्वारा पंथ आदि की स्थापना करना और जिसका बाद में एक विशेष जाति के रूप में परिवर्तित होना, जैसे लिंगायत अथवा विश्नोई या फिर कोई दूसरा समाज, ऐसे हजार समाज बने हुए हैं। तो व्यवसाय भेद के कारण जैसे ग्वालों को बाद में अहीर कहा जाने लगा, स्थान भेद के कारण जैसे कान्यकुब्ज ब्राह्मण कनौज से निकले, रीति रिवाज का भेद, पौराणिक काल में धर्माचार्यों की अज्ञानता जिसके कारण रामायण, महाभारत, मनुस्मृति आदि ग्रंथों में कुछ गलत गलत चीजें, मतलब गलत ट्रांसलेशन की गई, धर्म ग्रंथों को जातिवाद के समर्थक में रूप में परिवर्तित जो करना था, ठीक है। तो पूर्व काल में जाति भेद के कारण समाज को भयानक हानि उठानी पड़ी थी और अगर इसी प्रकार से चलता रहा तो आगे भी उठानी पड़ेगी। जाति भेद को मानने वाला व्यक्ति अपनी जाति के बाहर के व्यक्ति के हित एवं उससे मैत्री करने के विषय में कभी भी नहीं सोचता है, जिसका प्रॉपर एग्जाम्पल आज अपने समाज में आप देख सकते हैं। और उसकी मानसिकता के अनुसार ही वो बनी रहती है। इसी मानसिकता चलते समाज में एकता और संगठन बनने के स्थान पर शत्रुता और आपसी फूट अधिक बढ़ती जाती है। रमेश चंद्र दत्त महोदय के अनुसार हिंदू समाज में जाति भेद के कारण बहुत सी हानियां हुई है, पर उसका सबसे बुरा और शोकजनक परिणाम ये हुआ कि जहां एकता और समभाव होना चाहिए था वहां विरोध और मतभेद उत्पन्न हो गया। जहां प्रजा में बल और जीवन होना चाहिए था वहां निर्बलता और मौत का वास है। तो ये बात जो है वो मिलता है कहां से हमने ली है, civilization in ancient India by Ramesh Chandra Dutt महोदय। सामाजिक एकता के भंग होने से विपरीत परिस्थितियों में जब शत्रु हमारे ऊपर आक्रमण करता था, तब साधन संपन्न होते हुए भी, सब कुछ हमारे पास होते हुए भी शत्रुओं की आसान आसानी से जीत हो जाती थी, क्योंकि हम लोग आपस में लड़ने लग जाते थे, हम लोग कभी इकट्ठे ही नहीं हो पाते थे। तो हमारी हालत अभी भी वैसी ही है, हम लोग कभी इकट्ठा नहीं हो पा रहे हैं। तो ये भी हमारे जातिवाद का ही जातिवाद ही इसकी सबसे बड़ी जड़ है। तो जातिवाद के कारण देश को शताब्दियों तक गुलाम रहना पड़ा। जातिवाद के चलते करोड़ों हिंदू जाति के सदस्य धर्मांतरित होकर विधर्मी बन गए। तो ये किसकी हानि थी? केवल और केवल हिंदू समाज की हानि थी। आशा है जो जितने भी हमारे दर्शकगण हैं, जितने भी श्रोतागण हैं, वेदों को जातिवाद का पोषक न मानकर उन्हें शूद्रों के प्रति उचित सम्मान देने वाले और जातिवाद नहीं अपितु वर्ण व्यवस्था का पोषक मानने वाले अब कोई आपत्ति नहीं समझेंगे और जातिवाद से होने वाली हानियों को समझकर उसका हर संभव त्याग करेंगे। आपने समय देकर हमारी प्रस्तुति को अच्छे से सुना और अच्छे से समझने का प्रयास किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगली प्रस्तुति को लाने से पहले मैं लेता हूं विराम, तब तक के लिए जय श्री राम।
मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। आप सभी को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं।